हेलो गाइस, मैं आपका भाई दोस्त educator of economics Love Kaushik स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Commerce Wallah पे। और दोस्तों आज की क्लास में money and banking का चैप्टर Macro Economics से एक ही वीडियो में खत्म हो जाएगा। आपके सारे दिक्कत, डाउट, प्रॉब्लम, सारी समस्याओं का समाधान। जो बच्चे सोचते हैं सर मैं CRR, bank rate, repo rate, reverse repo rate को लेकर कंफ्यूज हूं, सारी कंफ्यूजन क्लियर होगी। एक एक टॉपिक क्रिस्टल क्लियर एक ही वीडियो में। इसको बोलेंगे वन शॉट वीडियो, यानी एक क्लास के अंदर पूरा चैप्टर समाप्त। और जैसा कि मैं आपको बताऊं कि इस पूरी money and banking की यूनिट को दो चैप्टर्स में डिवाइड किया हुआ है। एक का नाम मनी है, एक का नाम banking है। पहले मनी आता है फिर banking आता है। लेकिन अपना जो पढ़ाने का स्टाइल है वो मैं आपको उस सीक्वेंस में पढ़ाऊंगा जिस सीक्वेंस में आपको समझ में आएगा। तो मनी वाले चैप्टर को हम बाद में देखेंगे, पहले banking के कॉन्सेप्ट्स पढ़ेंगे, मतलब रियल लाइफ से टच करा के जो आपके आसपास हो रहा है और फिर वो चीजें कोर्स में कैसे है। एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आएगा आपको उसका आंसर आता होगा अगर आप ये वीडियो पूरी देख लोगे बिल्कुल एंड तक। और कोई प्रॉब्लम होगी तो शर्माना मत कमेंट सेक्शन में लिखने से, कोई दिक्कत है यार वहां पर बताओ। और मुझे बहुत लिटरली इतना प्यार मिल रहा है ना आप लोगों का कि आप अच्छे तरीके से चीजें समझ रहे हो और रेस्पॉन्स बहुत बढ़िया दे रहे हो। तो जो आपका रेस्पॉन्स होता है वो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका और हमारा यार एक कनेक्शन सेट है, वो कनेक्शन दोस्तों कमेंट सेक्शन में पता लगता है, ठीक है। फिर भी अगर आपको इससे रिलेटेड कोई आपको क्वेश्चंस वगैरह देखने हैं तो उसको आप PW की एंड्रॉइड ऐप पर जाकर देख सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो रियल टच के साथ शुरू करेंगे banking सिस्टम को। और मैं वैसे बता दूं, हमारे प्यारे देश भारत के अंदर इतने सारे टाइप्स के बैंक्स आपको देखने को मिलते हैं। एक सेंट्रल बैंक जो कि हमारा रिजर्व बैंक ऑफ India है। अच्छा, इसके बारे में एक बात बताता हूं, चलो शुरुआत से ही। जब आप लोग ये वीडियो देख रहे होंगे आपको इतना अंदाजा है कि एक देश का सबसे हेड बैंक जो होता है वो सेंट्रल बैंक होता है। हमारे India के अंदर आरबीआई बोलते हैं उसको, रिजर्व बैंक ऑफ India. अब एनसीईआरटी के हिसाब से इंग्लैंड का सेंट्रल बैंक का नाम भी आपको याद रखना है, जिसका नाम है बैंक ऑफ इंग्लैंड। अमेरिका यानी यूएसए का सेंट्रल बैंक भी आपको पता होना चाहिए, उसका नाम है फेडरल रिजर्व सिस्टम। लास्ट में सिस्टम लिखा, बैंक ने लिखा, ध्यान रखना, ठीक है। फिर कुछ कमर्शियल बैंक होते हैं जो अपने आसपास तुम बैंक देखते हो ना, State Bank of India, HDFC, ICICI, PNB, Bank of Baroda, ये सारे बैंक कमर्शियल बैंक्स हैं। इसकी ही डिटेल अभी आपको आगे एक्सप्लेन करने वाला हूं। इसके अलावा कुछ कोऑपरेटिव बैंक्स भी होते हैं। कोऑपरेटिव मतलब मिलजुल कर किसी कम्युनिटी ने बनाए हैं सिर्फ अपने पर्पस को सॉल्व करने के लिए। जैसे पंजाब एंड महाराष्ट्र बैंक एक कोऑपरेटिव बैंक है। बेसिकली ये आपको अपने आसपास दिखाई नहीं देते, इनकी एडवर्टीजमेंट दिखाई नहीं देती, ये इतने फेमस होते भी नहीं है, तो इनके बारे में नहीं पढ़ना इस चैप्टर में। कुछ रीजनल रूरल बैंक्स होते हैं, ये नाइनटीन सेवेंटीज के टाइम पर हमारे देश की सरकार ने शुरू किए थे गांव वाले इलाके में। उस इलाके में जहां पर मेनली कमर्शियल बैंक नहीं पहुंच पाए, वहां पर क्रेडिट यानी लोन की फैसिलिटी देने के लिए आरआरबी स्टैब्लिश किए हुए थे। और अगर वर्ल्ड में बहुत अच्छा एग्जांपल बताऊं तो बांग्लादेश का आरआरबी बहुत फेमस है, उसका नाम है ग्रामीण बैंक। तो जितने भी आरआरबी होते हैं उनके लास्ट में ग्रामीण बैंक लिखा होता है, ठीक है, जनरली, ठीक है। फिर कुछ स्मॉल फाइनेंस बैंक खोल दिए हैं रिजर्व बैंक ऑफ India ने आजकल, छोटे छोटे बैंक है, छोटी छोटी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, सारी बैंकिंग सर्विसेज वो प्रोवाइड नहीं करते। इक्विटास बैंक एक एग्जांपल है जो स्मॉल फाइनेंस बैंक का है, इससे भी आपका कोई लेन देन नहीं है इस चैप्टर में। और दोस्तों कुछ ऑनलाइन पेमेंट बैंक खुले हैं, जैसे कि वर्ल्ड फेमस हो रहा है आजकल तो पेटीएम है, एयरटेल पेमेंट बैंक है, ठीक है, ये सब पेमेंट बैंक्स है। अब तुम बोलोगे सर ये फोन पे, गूगल पे, क्या ये कोई बैंक है? नहीं, ये कोई बैंक नहीं है, ये एक ऐसी ऐप है जो लेन देन को आसान बनाती है। उसमें पेटीएम भी वो काम करता है, लेकिन पेटीएम उसके अलावा आपको बैंक अकाउंट भी खोल कर देता है और ये पेमेंट बैंक के कैटेगरी में आता है। और हमारे सिलेबस के हिसाब से हमें सेंट्रल बैंक और कमर्शियल बैंक के बारे में जानना है। एक बार आपको दिखा देता हूं कि कौन कौन से कमर्शियल बैंक अपने आसपास देखने को मिलते हैं। जैसे कि स्टेट बैंक ऑफ India लिखा है, इसको शॉर्ट में आप एसबीआई बोल दो, पंजाब नेशनल बैंक को पीएनबी बोल दो, फिर एचडीएफसी बैंक है, ICICI, Axis bank, bank of Baroda, Yes bank, Dena bank, Punjab and Sind bank, Allahabad bank, Indian bank, ना जाने और बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। आपको एग्जाम्पल भी याद नहीं रखने इतने सारे, मतलब जो मेन मैंने बता दिए वही आपके काम की चीज। भाई इन्हें बोलते हैं कमर्शियल बैंक्स। अब इनके फंक्शंस गिनाऊंगा तो फिर इसकी डेफिनेशन भी आसान हो जाएगी। तो सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि एक कमर्शियल बैंक के पास जब हम जाते हैं तो वहां मेनली हमारा काम क्या होता है, हम उसके अंदर पैसा जमा करा दें। एक छोटी सी स्टोरी से आपको एक एक चीज क्लियर होने वाली है, बस साथ देना है आपको मेरा कि हाँ भाई यहां पर जो चीजें आपको समझ में आ रही है तो कमेंट सेक्शन में बता दो कि यस सर बहुत बढ़िया मजेदार तरीके से चीजें ओके रिपोर्ट है, नहीं आ रही तो वहीं डाउट पूछ लो, ठीक है। अब यार यहां पर मैंने लिख तो दिया है कि बैंक के अंदर types of bank account basically ये चार होते हैं। इनका मतलब समझो, सोचो अभी आपका बैंक के अंदर अकाउंट नहीं है और आप कमर्शियल बैंक में किसी स्टेट बैंक ऑफ India में चले गए, मान लो वहां पर कुछ पैसे लेकर गए और बोला कि ये मेरे पैसे जमा कर लो। बैंक जमा कर लेगा उस पैसे को, लेकिन आपसे पूछेगा बताओ कि तुम्हारा अकाउंट नंबर कौन सा है, उस अकाउंट नंबर में आपके पैसे हम डिपॉजिट करके रखेंगे। तो आप बोलते हो सर मेरा अकाउंट तो नहीं है, आप मेरा अकाउंट खोल दो। तो बैंक वाला आपको ये चार ऑप्शन देता है, देखो हमारे पास सेविंग बैंक अकाउंट भी अवेलेबल है, करंट अकाउंट भी अवेलेबल है, रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट भी अवेलेबल है, फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट भी अवेलेबल है, आप बताओ कौन सा अकाउंट खुलवाओगे। तो यार आपका क्वेश्चन होगा ये समझाओ तो सही ये अकाउंट्स कौन से हैं। तो बैंक बोलता है जो पैसे आप मेरे पास लेकर आए हो ये पैसे जमा कराने के बाद अगर आप चाहते हो कि जब आपका मन करे तब आप इन पैसों को निकाल लो, तो आपको जो अकाउंट खुलवाना पड़ेगा उसका नाम है सेविंग बैंक अकाउंट। इसको प्यार से सिर्फ सेविंग अकाउंट भी बोलते हैं। रियल जिंदगी में अकाउंट को ऐसे लिख देता हूं, ए और डंडा और फिर सी, ठीक है दोस्तों। फिर अगर बैंक आपसे पूछता है कि आपकी कोई दुकान है, फर्म है, कंपनी है, तो अगर आप अपने एंटरप्राइज के नाम से अकाउंट खुलवाना चाहते हो तो आप करंट अकाउंट खुलवाओ। तो करंट अकाउंट यार एंटरप्राइज के नाम से खुलता है और ये थोड़ा सा सेविंग अकाउंट से अलग होता है। अलग कैसे होता है, यहां पर ये बोलता है।
कमर्शियल बैंक आपको कि आप जो पैसे जमा कराओगे ना वो जब चाहे तब तो निकाल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन आपको हम यहां पर कुछ एक्स्ट्रा सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। आप देखते हो आपके आसपास बड़ी-बड़ी रिटेल की दुकानें हैं या दूध की दुकान होगी, डेयरी होगी, वहां पर मोटा कैश डेली आता है। डेली लोग बहुत सारा सामान खरीदते हैं, जैसे कि रिलायंस फ्रेश, बिग बाजार या स्पेंसर, मार्क्स या बड़े-बड़े शोरूम्स की बात कर रहा हूं। इनके पास यार बहुत सारा कैश आता है, तो उनको डर लगा रहता है जब ये रात को दुकान बंद करके जाएंगे, अपनी दुकान में से कैश लेकर जाएंगे, कोई लूट ना ले। तो इसके लिए बैंक सर्विस प्रोवाइड कर देता है। आपने देखा होगा कि बहुत सारी कैश वैन चलती हैं जिसके अंदर सिक्योरिटी गार्ड पीछे गन लेके बैठा होता है, तो वो बहुत सारे ऐसे शोरूम से, दुकानों से पैसा उठाता है, अपने पास रखता है और सुबह जब दुकान दोबारा खुलेगी उनको दोबारा दे देता है। ऐसी सर्विस भी बैंक प्रोवाइड करते हैं। या फिर आप खुद जाकर, आपके पास बहुत सारे पैसे इकट्ठे हो गए हो कैश के फॉर्म में, तो आप बैंक के अंदर जाकर सेफ्टी पर्पज से जमा करा सकते हो। तो बैंक बोलता है देखो हम कस्टमर का पैसा अपने पास जमा कराते हैं और इस पैसे को आगे किसी और को लोन पे देकर हम ब्याज के तौर पर पैसा कमाते हैं और उसका ही एक हिस्सा हम अपने कस्टमर्स को दे देते हैं। ऐसे तो बैंक काम करता है। सेविंग अकाउंट वालों को बोलता है जी हाँ आपका पैसा जमा कर लिया हमने, आप जो पैसा जमा करा रहे हो आपको हम इसके बदले में ब्याज भी देंगे, लेकिन करंट अकाउंट वालों हम तुम्हारे पैसे का ख्याल रख रहे हैं, क्योंकि तुमने आज पैसा जमा कराया है तो पता नहीं कल निकाल लोगे तो हमारे तो किसी काम का आएगा नहीं। तो बैंक इस पैसे को यूज नहीं कर पाता, करंट अकाउंट के पैसे को, तो बैंक इसके ऊपर इंटरेस्ट यानी ब्याज प्रोवाइड नहीं करता। इस बात को ध्यान रख लेना, नोट कर लेना, क्योंकि इस्तेमाल नहीं कर रहा। ऊपर से इसके ऊपर फीस और चार्ज करता है, तो करंट अकाउंट खुलवाओगे तो आपको कुछ चार्जेस देने पड़ेंगे, बैंक यहां पे आपको इंटरेस्ट प्रोवाइड नहीं करेगा। एक खास बात है, यहां बोल देता है बैंक कि अगर आपका कैश का अच्छा लेन देन है, मोटा अमाउंट ऑफ कैश बैंक के अंदर आता रहता है, जाता रहता है, बैंक मैनेजर से आपके अच्छे रिश्ते बन जाते हैं, यानी आप एक बैंक के रिलायबल कस्टमर बन जाते हो, तो बैंक करंट अकाउंट होल्डर को एक खास तरीके की सुविधा देता है। कहता है मान लो आपके अकाउंट में 10 लाख रुपए जमा है और आपको अभी 11 लाख रुपए की जरूरत है, तो आप 11 लाख रुपए निकाल सकते हो, 1 लाख रुपए आपका उधार हो जाएगा। ये जो एक्स्ट्रा मनी बैंक आपको दे रहा है ना निकालने के लिए, इस फैसिलिटी और इस मनी को बोलते हैं ओवरड्राफ्ट। ओवर मतलब जितना अमाउंट आपका डिपॉजिट है आप उससे ओवर पैसा निकाल सकते हो। भाई ओवरड्राफ्ट नाम की फैसिलिटी करंट अकाउंट में मिलती है। ओवरड्राफ्ट का मतलब होता है जितने पैसे आपके अकाउंट में डिपॉजिट है आप उससे ज्यादा पैसे निकाल सकते हो, या उससे ज्यादा पैसे की आप कहीं पर ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी और तरीके का चेक वगैरह तरीके से पेमेंट कर सकते हो। अब ये 1 लाख रुपए का दिया है, हर कस्टमर को बैंक अलग ओवरड्राफ्ट सर्विस देता है। किसी को 1 लाख की लिमिट दी हुई है, किसी को बोलेगा आपके अकाउंट में 10 लाख रुपए है तो आप 15 लाख की पेमेंट कर सकते हो। ये डिपेंड करता है कि उस बंदे का यानी कस्टमर का बैंक के साथ रिश्ता कैसा है। बहुत प्रैक्टिकल बात है, ठीक है।
तो चलो ठीक है, सेविंग अकाउंट पे इंटरेस्ट मिलेगा तो यहां लिख दिया मैंने आय, इंटरेस्ट मिलता है। यहां पर करंट अकाउंट पे इंटरेस्ट नहीं मिलता तो क्रॉस कर दिया आई को, ठीक है। फिर किसमें पैसा जमा कराओगे आप, आपको डिसाइड करना है। और फिर ये दो बच गए, ये क्या है, एक नाम है रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट, इसको आरडी अकाउंट आजकल शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं, आरडी अकाउंट। ये क्या है, बैंक कहता है अगर आपको अपनी सेविंग हैबिट डेवलप करनी है, अगर आप चाहते, पेरेंट्स बेसिकली ऐसा करते हैं जब उनके बच्चा पैदा होता है तो वो चाहते हैं कि ये बच्चा जब बड़ा हो जाएगा तो उसकी कॉलेज फीस बहुत लाखों में हो सकती है, वो भरने के लिए उस टाइम पैसे चाहिए होंगे, या इस बच्चे की शादी करनी होगी, या इसको एजुकेशन के लिए दूसरी कंट्री में भेजना होगा तो बहुत सारे पैसे चाहिए होंगे। उसलिए पेरेंट्स क्या करते हैं, हर महीने या हर तीन महीने में छोटे छोटे पैसे जोड़कर बैंक के अंदर जमा कराते हैं। वो बैंक को कमिटमेंट कर देते हैं, भाई दस साल तक, पंद्रह साल तक, बीस साल तक, पांच साल तक, दो साल तक, पर्पस कोई भी हो सकता है, हम हर महीने आपके अकाउंट के अंदर पैसा जमा कराएंगे और जब हमारा जरूरत का समय आएगा हम पैसे निकाल लेंगे। तो बैंक बोलता है इस चीज के लिए आप आरडी अकाउंट खुलवाओ, आप हर महीने जमा करा देना पैसे, चाहे एक एक हजार रुपये जमा करा रहे हो, चाहे दस दस हजार रुपये जमा करा रहे हो, आप जमा कराते रहो, इसके अंदर आपके पैसे इकट्ठे हो जाएंगे, आपको मिल जाएंगे जब आपको जरूरत पड़ेगी। तो ये जरूरत वाला है इसमें, यानी बैंक ये बोल रहा है कि आप जब मन करोगा, जैसे सेविंग अकाउंट में निकाल रहे थे, यहां पर जब आपका मन करेगा तब पैसे नहीं निकाल पाओगे, एक टाइम लिमिट के लिए आपके पैसे ब्लॉक हो जाएंगे। हाँ होता है, बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं। तो बैंक फिर कहता है अब इस पैसे का तो हमें डर भी नहीं कि कस्टमर निकाल लेगा, तो हम यहाँ पर इस पैसे को अच्छे से इस्तेमाल करेंगे। तो जब बैंक इस वाले पैसे को अच्छे से इस्तेमाल करता है ना, तो ब्याज भी ज्यादा देता है। तो सेविंग अकाउंट पे कम इंटरेस्ट मिलता है, रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट पे ज्यादा इंटरेस्ट मिलता है, ठीक है। यहां पर बैंक अच्छे से पैसे को इस्तेमाल कर लेता है। फिर लास्ट वाला है जो फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट, दोस्तों इसको आजकल एफडी अकाउंट बोला जा रहा है, डी अकाउंट, ठीक है। अब एफडी अकाउंट बैंक बोलता है ये एक ऐसा अकाउंट है, इसके अंदर आप पैसे जमा करा दोगे एक लिमिटेड समय के लिए, कितना भी समय हो सकता है, सात दिन, दस दिन, एक महीना, पांच साल, दस साल, बीस साल, कितना भी समय हो सकता है, जमा करा के भूल जाओ, जब आपको चाहिए होंगे आप ले लेना। ये बंदे कौन करते हैं, मान लो किसी की प्रॉपर्टी बिक जाए तो मोटा पैसा आ गया, या फिर किसी को कहीं से लॉटरी लग जाए तो मोटा पैसा आ गया, या फिर किसी को इनाम मिल जाए तो मोटा पैसा आ गया, तो किसी की रिटायरमेंट हो तो मोटा पैसा आ गया, वो मोटा पैसा आ जाता है ना, वो एफडी करा देते हैं, यानी एक बार में बहुत सारे पैसे जमा हो जाते हैं। जनरली ऐसा हो रहा है आजकल जिंदगी में, तो बता रहा हूँ। तो बैंक इस वाले अकाउंट को भी बोलता है कि तुम जो पैसा जमा कराओगे इस पे इंटरेस्ट पे करेंगे, और सबसे ज्यादा इंटरेस्ट फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट पे पे करता है बैंक, क्योंकि एक बार में मोटा पैसा जनरली जमा हो जाता है। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाए आपसे कि सबसे ज्यादा इंटरेस्ट कौन से अकाउंट में मिलता है, फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट पे, इसके बाद रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट पे, इसके बाद सेविंग अकाउंट पे सबसे कम इंटरेस्ट मिलता है, और करंट अकाउंट पे इंटरेस्ट मिलता ही नहीं कस्टमर को, ठीक है। आपको फिर मोटे मोटे तौर पे एक बात बताऊं कि जो आरडी अकाउंट है, रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट, और जो एफडी अकाउंट है, इसका पैसा एक लिमिटेड टाइम के लिए बैंक के पास रहता है, तो बैंक इस पैसे को बोलता है टाइम डिपॉजिट। तो ध्यान रखना, तुमसे पूछ लेगा क्वेश्चन में टाइम डिपॉजिट क्या होता है, तो इन दोनों अकाउंट का पैसा टाइम डिपॉजिट होता है। ये एक टाइम के लिए बैंक के पास सेफ होता है, तब तक निकाल नहीं सकते। अब मुझे पता है आपका क्वेश्चन आ रहा होगा, सर मान लो कि मैंने पांच साल के लिए एफडी या आरडी करवा दी, बैंक के पास अकाउंट खुलवा दिया, लेकिन मुझे जरूरत पड़ गई पांच दिन के बाद ही, तो क्या मैं अपना पैसा निकाल नहीं पाऊंगा? नहीं, निकाल सकते हैं। फिर बैंक बोलेगा कि तुमने अपना वादा पूरा नहीं किया पांच साल वाला, तो हम भी अपना वादा पूरा नहीं करेंगे, जितना ब्याज तुम्हें दे रहे थे उतना नहीं देंगे। तो बैंक मेरे पैसे तो मुझे पूरे देगा, पांच लाख के पांच लाख, लेकिन जो ब्याज कमिट किया था बैंक ने उतना इंटरेस्ट प्रोवाइड नहीं करेगा, कम देगा। मान लो बैंक का ब्याज दस हजार बन रहा था, तो बैंक शायद पांच हजार दे, चार हजार दे, एक हजार दे, वो हर बैंक की अलग टर्म्स एंड कंडीशन होती है। इस हिसाब से हर एक बंदा अलग अलग बैंकों में प्रेफर करता है कि मेरा एफडी का अकाउंट एक्सिस बैंक में हो या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में हो या पीएनबी में हो, इसलिए हम अलग अलग बैंक भी चूज करते हैं क्योंकि सब बैंकों की टर्म्स एंड कंडीशन अलग होती है। ठीक है दोस्तों, और सेविंग अकाउंट और करंट अकाउंट के अंदर जो पैसा जमा होता है, सेविंग अकाउंट बोल दिया, और करंट अकाउंट के अंदर जो पैसा जमा होता है इसको हम जब चाहे तब निकाल सकते हैं। तो इस पैसों को बैंक बोलता है ये है डिमांड डिपॉजिट। तो क्वेश्चन आ जाएगा डिमांड डिपॉजिट क्या होता है? तो डिमांड डिपॉजिट वो पैसा होता है जब कस्टमर डिमांड करेगा तब बैंक वाले बंदे को पे करने पड़ेंगे वो पैसे। तो it refers to the deposit which is payable on demand, जो पेएबल होगा। अब आगे बताऊंगा इसके बारे में। यार इस डिपॉजिट को हम चेकेबल डिपॉजिट भी बोलते हैं। एक चेक नाम की फैसिलिटी होती है जो बैंक अपने कस्टमर को प्रोवाइड करता है, तो चेक के थ्रू भी इस पैसे को निकाल सकते हैं। तो चेक के थ्रू भी हम डिमांड ही कर रहे हैं, तो इसलिए इसको चेकेबल डिपॉजिट भी बोलते हैं। खैर ये नाम है, डिटेल बाद में आएगी। तो इतनी चीजें बेसिक फॉर्म में पता है, अगर तुम ट्वेल्थ क्लास के अंदर money and banking का चैप्टर नहीं भी पढ़ रहे होते तो ये रियल जिंदगी में हर बंदे को पता होनी चाहिए कि हम बैंक में जाएंगे तो कौन सा अकाउंट खुल सकता है और किस अकाउंट पे ज्यादा ब्याज मिलता है। तो एक तो मैं ये जानना चाहूंगा कि मेरे जो स्टूडेंट हैं उनका बैंक के अंदर अकाउंट है या नहीं है, तो कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपका बैंक के अंदर अकाउंट है या नहीं है। अगर है तो कौन से बैंक में है। मुझे भी जरा ऑब्जर्वेशन लेनी है कि ट्वेल्थ क्लास के बच्चों का कौन से बैंक के अंदर अकाउंट खुला हुआ है। काफी बार स्टूडेंट अकाउंट भी होता है ना एक, तो student account basically saving bank account खुलते हैं। ठीक है, अब तुम बोलोगे सर एटीएम भी तो प्रोवाइड करता है बैंक। हाँ, एटीएम को डेबिट कार्ड बोलते हैं, मतलब जो पैसा आपके बैंक के अंदर जमा है आप उसको एटीएम मशीन के थ्रू निकाल सकते हो। उस कार्ड को बोलते हैं ATM card. Automated teller machine full form है एटीएम की। तो वो एटीएम कार्ड सेविंग अकाउंट के होल्डर को और करंट अकाउंट के होल्डर को मिल जाता है, आरडी और एफडी वाले को नहीं मिलता। इस बात को भी ध्यान रखना। तो इस बेसिक बात से शुरू किया है और अब यह मुद्दा आएगा कि जो पैसे हम कमर्शियल बैंक के पास जमा करा देते हैं, जो भी पैसा मतलब कमर्शियल बैंक के पास जमा होता है, बैंक उन पैसों का करता क्या है?
ये समझा दूंगा आपको। इससे पहले दो मेन मेन बातें समझ लो कि बैंक के दो मोटे मोटे काम होते हैं, फंक्शंस बोला है कमर्शियल बैंक के। एक तो पब्लिक का डिपॉजिट वो अपने पास एक्सेप्ट करेगा, किस फॉर्म में, अकाउंट खुलवाएगा, तो सेविंग या करंट या आरडी या एफडी, या फिर लोगों को लोन प्रोवाइड करता है। यार प्रोवाइडिंग लोन की लैंग्वेज को अगर मुश्किल कर दो तो इसको बोलते हैं एडवांसिंग लोन्स। एडवांस करना लोन मतलब एडवांस पेमेंट ही तो होती है लोन। तो मुश्किल, इजी लैंग्वेज याद करनी है इजी कर लो, मुश्किल लैंग्वेज याद करनी है मुश्किल, ठीक है। अब हम बैंक हमारे पैसों को करता क्या है, ये चीज एकदम क्रिस्टल क्लियर करूंगा, यहां से तुम्हारे बहुत सारे मुश्किल कॉन्सेप्ट क्लियर होने वाले हैं। सपोज करो हम बात कर रहे हैं एचडीएफसी बैंक की, इसके पास पब्लिक का बहुत सारा पैसा जमा है, पब्लिक हम लोग ही हैं, हम लोगों ने मान लो टोटल डिपॉजिट इसके पास 100 करोड़ रुपए का करा दिया, 100 करोड़ बहुत ज्यादा अमाउंट हो गया, लेकिन मान लो करा दिया, तो ये क्या करता है इस पैसे को? अब जितने भी कमर्शियल बैंक है ना हमारे देश के अंदर, उन सबका एक हेड है जिसे रिजर्व बैंक ऑफ India बोलते हैं, वो हमारे देश का सेंट्रल बैंक है। रिजर्व बैंक ऑफ India सभी कमर्शियल बैंक को बोलता है कि जितना भी पैसा तुम्हारे पास जमा कराया है लोगों ने, उस पैसे का एक छोटा सा हिस्सा तुम मेरे पास रखवाओ। कमर्शियल बैंक बोलते हैं क्यों, तू कौन भाई जो तेरे पास रखवाएं? तो आरबीआई बोलता है देखो किसी भी कमर्शियल बैंक को जिंदगी में कोई भी कैश की प्रॉब्लम आ सकती है। जनरली कैश की प्रॉब्लम त्योहारों के टाइम पे आती है। मान लो दिवाली का टाइम चल रहा है तो लोग बैंक के अंदर पैसा जमा कराते नहीं है, बल्कि निकाल रहे होते हैं। त्योहारों पे लोगों को खर्चा करना होता है, सब बंदे नया सामान ले रहे हैं, स्कूटी ले रहे हैं, बाइक ले रहे हैं, टीवी ले रहे हैं, फोन ले रहे हैं, जनरली दिवाली पे ले रहे होते हैं। इंडिया में ट्रेंड ऐसा देखा गया है। तो दिवाली के टाइम में बैंकों में पैसा नहीं होता, तो आरबीआई कहता है मैं उस पैसे से तुम्हारी हेल्प कर दूंगा, ठीक है। जिस बैंक में शॉर्टेज होगी, सब में नहीं होती शॉर्टेज, जिसमें शॉर्टेज होगी उसकी हेल्प कर देंगे। फिर बैंक सोचते हैं हाँ प्रॉब्लम तो किसी के साथ भी हो सकती है, तो हर एक कमर्शियल बैंक अपने टोटल डिपॉजिट का एक छोटा सा हिस्सा आरबीआई के पास रखवाता है। तो मान लो इसके पास टोटल डिपॉजिट की फॉर्म में 100 करोड़ रुपया है, तो इसने 5 करोड़ रुपया आरबीआई को रखवा दिया। अब इसके पास बच गए 95, 95 बच गए। आरबीआई बोलता है इस 95 में से आप छोटा सा एक हिस्सा अपने पास कैश की फॉर्म में रखो, क्योंकि जो बंदे पैसा जमा कराते हैं वो कभी भी निकालने आ सकते हैं। निकालने को बोलते हैं विड्रॉ करना। तो कभी भी कस्टमर अपनी मनी को विड्रॉ कराने आ सकता है। जनरली डेली लोग पैसा नहीं निकालते, जमा ज्यादा कराते हैं, लोगों की हैबिट है। इस हैबिट के ऊपर बैंक खुले हुए हैं, तो सारा पैसा अपने पास कैश की फॉर्म में नहीं रखता बैंक। आरबीआई ही गाइड करता है कि हर एक बैंक को अपने टोटल डिपॉजिट का कितना परसेंट अपने पास कैश की फॉर्म में रखना है। कैश को यहां बोलते हैं लिक्विड एसेट्स। तो लिक्विड एसेट की फॉर्म में मान लो आरबीआई ने बोल दिया कि 95 में से 15 करोड़ आप अपने पास कैश की फॉर्म में रख लो, तो ये बैंक ने अपने पास रखा है।
With with itself, with himself या विद देमसेल्फ, कुछ भी बोल लो, वो तो इंग्लिश है, ठीक है ना। फिर अपने पास रख लिया, अब बच गए बैंक के पास 80, यानी जो 80 करोड़ रुपए बच गए ना, बैंक इस पैसे को क्या करता है, आगे इन्वेस्ट करता है, लोन पे देता है। ये पैसा बैंक आगे लोन पे देता है, यहां से जो ब्याज वसूलता है उसका एक छोटा सा हिस्सा अपने saving account, current account, current account को तो देता नहीं, सेविंग अकाउंट, आरडी और एफडी वाले बंदों को दे देता है। मान लो यहां से इनसे 10% का ब्याज ले रहा है तो उनको 2 या 3% देता है, 4 या 5% देता है, इसलिए प्रॉफिट बैंक का यहीं से बनता है, ठीक है। अब क्वेश्चन आता है सर, ये जो आरबीआई ने अपने टोटल डिपॉजिट का हिस्सा, कमर्शियल बैंक ने अपने जो टोटल डिपॉजिट का हिस्सा आरबीआई के पास रखवाया है, इसको क्या बोलते हैं दोस्तों? इसको बोलते हैं कैश रिजर्व रेशो, यानी सीआरआर, शॉर्ट में सीआरआर और कैश रिजर्व रेशो, ठीक है। और जो कमर्शियल बैंक ने अपने पास रख लिया पैसा उसको बोलते हैं स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो। स्टैट्यूटरी जो वर्ड है एस से, इसका मतलब होता है वैधानिक, यानी कंपलसरी, जरूरी है कानूनी तौर पे, बैंक को अपने पास ये पैसे रखने ही पड़ेंगे, ठीक है। तो टोटल मिला के बैंक ने यहां से अगर देखा जाए तो 5 और 15, 5 प्लस 15 यानी C R R plus S L R, C R R plus S L R, ये वाला पैसा 20 हो गया, अपने पास अलग से रख दिया और बाकी लोन पे दे दिया। तो जितना पैसा कमर्शियल बैंक अपने टोटल डिपॉजिट का अलग से रख देता है, चाहे आरबीआई के पास चाहे अपने पास, इस टोटल को बोलते हैं लीगल रिजर्व रेशो, एलआरआर। तो क्वेश्चन पूछे एलआरआर क्या होता है, तो वो सीआरआर और एसएलआर का टोटल होता है। ये तो आसान भाषा में बात समझा दी, अब पेपर में कैसे लिखना है डेफिनेशन वो चेक कर लो, ठीक है। डेफिनेशन लिख दिया भाई यहां पर। नंबर 1 पे पेन का कलर चेंज कर लो, पहले येलो कर लेता हूं। हाँ, सीआरआर क्या होता है पहले बोल दूं। सीआरआर कमर्शियल बैंक के टोटल डिपॉजिट का वो हिस्सा होता है जो कमर्शियल बैंक को सेंट्रल बैंक के पास रखवाना पड़ता है। सेंट्रल बैंक होता है आरबीआई भारत का, ठीक है। तो लिखा है CRR refers to the part of the total deposit of commercial banks that they have to keep with central bank of the country. जैसी मैंने लैंग्वेज बोली वैसी लिख दी, ठीक है। अगली डेफिनेशन एसएलआर यानी स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, ये टोटल डिपॉजिट का वो हिस्सा है जो एक कमर्शियल बैंक अपने पास रखता है in the form of liquid assets. ये लाइन जरूर लिखनी है। तो क्या लिखा है, SLR refers to the part of the total deposit of commercial bank, यानी यहां तक डिट्टो सेम लैंग्वेज है, that they have to keep with themselves. Themselves मतलब जो लोग अपने पास ही रखेंगे कमर्शियल बैंक, किस फॉर्म में, in the form of liquid assets. भाई ये लिक्विड एसेट नहीं लिखा ना तुमने तो नंबर कट जाएंगे डेफिनेशन के, इस बात को ध्यान से समझ लेना। फिर लिखा है LRR, LRR refers to the sum total of CRR and SLR, that's it. इन दोनों का टोटल एलआरआर होता है। और क्या लिखा है, अगर कोई पूछ ले एलआरआर के कितने कंपोनेंट्स हैं, तो दो ही टुकड़े हैं इसके, पहला बेटा सीआरआर, दूसरा बेटा एसएलआर। तो लिखा है it has two components, number 1 CRR और नंबर 2 एसएलआर।
अब जो ये एल आर आर लिखा है ना, इसको काफी सारी बुक में सिर्फ रिजर्व रेशियो लिखा है। आपको एक एक वर्ड क्रिस्टल क्लियर कर रहा हूं, ठीक है, टेंशन नहीं लेनी है किसी भी लैंग्वेज से। रिजर्व रेशियो लिख दिया, किसी किसी बुक में इसको रिजर्व डिपॉजिट रेशियो लिखा है, ठीक है। और अमेरिका में इसको, अमेरिका क्यों जान रहे हो, वैसे बताया तो अमेरिका में इसको रिक्वायर्ड रिजर्व रेशियो बोलते हैं, इसलिए बता रहा हूं क्योंकि जब Economics ऑनर्स करते हैं तो फॉरेन राइटर्स की बुक पढ़नी पड़ती है, तो वो फॉरेन ऑथर्स हैं तो वो इसको आर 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 बोलते हैं, रिक्वायर्ड रिजर्व रेशियो। खैर आपके सिलेबस से रिलेटेड नहीं है, इंडिया में अभी वो बारहवीं क्लास में वर्ड यूज किया नहीं जाता। तो उम्मीद करता हूँ ये तीनों डेफिनेशन आपको क्रिस्टल क्लियर हो गई होंगी। अगर आपको इसके नोट्स चाहिए तो PW की ऐप पे आपको मिल जाएंगे, जो जो चीजें मैंने लिखी हैं आपको मिल जाएगी PDF की फॉर्म में, ठीक है। आपका Vishwaas Batch है, वहां पर Vishwaas Batch आपको सर्च करना पड़ता है और एक एक चीज आपको मिल जाती है, ठीक है जी। आगे आते हैं, मैंने बताया हमारे प्यारे देश भारत का central bank Reserve Bank of India है, उसकी एक ऐसे तस्वीर बनाने की कोशिश की है, ठीक है। और दोस्तों मतलब बैंक की तस्वीर बनाने की कोशिश की है, सेंट्रल बैंक तो ये रहा, ठीक है, सेंट्रल बैंक की तस्वीर यहाँ पर और कमर्शियल बैंक की तस्वीर यहाँ पर। मैं आपको सेंट्रल बैंक और कमर्शियल बैंक के बीच का एक डीप रिलेशनशिप समझाना चाहता हूं। उस रिलेशन को समझते ही तीन चार टर्म हो रहे हैं मुश्किल मुश्किल सी, वो आपके दिमाग में फिट हो जाएगी। देखो, जब हम किसी को ब्याज पर पैसा देते हैं, मतलब उधार पैसा देते हैं, तो वो हमें बदले में इंटरेस्ट प्रोवाइड करता है। अगर हमने किसी से उधार पर पैसा ले लिया तो उसको हम बदले में इंटरेस्ट प्रोवाइड करेंगे। ये वाली गेम सेंट्रल बैंक और कमर्शियल बैंक भी आपस में खेलते हैं। कमर्शियल बैंक को कभी-कभी पैसों की जरूरत पड़ती है तो वो लोन पे आरबीआई से पैसे मांग सकता है, तो आरबीआई कमर्शियल बैंक को लोन प्रोवाइड करता है, लोन प्रोवाइड कर देता है, ठीक है। बस आरबीआई पूछता है कमर्शियल बैंक से, तो कमर्शियल बैंक बोल देता हूं ताकि आप क्लियर रहो, ये कमर्शियल बैंक है जी, ठीक है, और ये हमारे देश का रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो लोन देता है तो आरबीआई पूछ लेता है कि ये लोन तुम शॉर्ट टर्म में वापस कर दोगे या लॉन्ग टर्म में। अगर कमर्शियल बैंक बोलता है कि मैं ये लोन शॉर्ट टर्म में वापस कर दूंगा, थोड़े दिनों में वापस कर दूंगा, तो आरबीआई बोलता है चलो ठीक है, मैंने तेरे को शॉर्ट टर्म लोन प्रोवाइड किया है, ठीक है जी। तो आरबीआई बोलता है अब तू मुझे इंटरेस्ट प्रोवाइड कर, तो ठीक है, ये बदले में इंटरेस्ट देता है भाई, लेकिन इस इंटरेस्ट का नाम रेपो रेट है। देखा, इस इंटरेस्ट का नाम रेपो रेट है। तो कोई पूछे कि रेपो रेट क्या होती है, तो रेपो रेट एक इंटरेस्ट रेट है जो आरबीआई चार्ज करता है कमर्शियल बैंक्स पे शॉर्ट टर्म लोन्स के बदले।
अगर आरबीआई, नेक्स्ट स्लाइड पे जा रहा हूं, अच्छा यहीं पे आ जाता हूं। अगर आरबीआई बोलता कि मैं तेरे को लॉन्ग टर्म लोन दे रहा हूं, यहां लिख देता हूं लॉन्ग टर्म लोन, यानी तू मेरे को लंबे समय में वापस कर दियो, एक साल दो साल में, तो मैं तुझसे अलग इंटरेस्ट रेट चार्ज करूंगा, सेम नहीं कुछ और इंटरेस्ट चार्ज करूंगा। तो यार इस वाले को इंटरेस्ट को बोलते हैं बैंक रेट। तो बैंक रेट और रेपो रेट सेम सेम से लग रहे हैं, बस रेपो रेट शॉर्ट टर्म के लिए होता है, शॉर्ट टर्म लोन पे, और बैंक रेट होता है लॉन्ग टर्म लोन पे, ठीक है। तो कोई पूछे रेपो रेट क्या होता है, रेपो रेट एक इंटरेस्ट रेट है जो आरबीआई कमर्शियल बैंक से चार्ज करता है शॉर्ट टर्म लोन्स के बदले। कोई पूछे बैंक रेट क्या होता है, तो बैंक रेट भी एक इंटरेस्ट रेट है जो आरबीआई चार्ज करता है कमर्शियल बैंक से, बस लॉन्ग टर्म लोन के बदले। भाई डेफिनेशन आपके सामने लिखी है इजी लैंग्वेज के अंदर, तो यहां पर पेन का कलर हरा करके आपको पढ़वा देता हूं। लिखा है repo rate refers to the rate या refers to the interest rate, कोई भी लैंग्वेज लिख लो, rate at which central bank provide short term loans to commercial bank, that's it. वो इंटरेस्ट रेट जिस रेट पर शॉर्ट टर्म लोन प्रोवाइड कर रहा है आरबीआई कमर्शियल बैंक को, दैट्स इट। बार बार रिपीट करने का फायदा नहीं, अब समझ में आ गई होगी आपको बात, ठीक है। इसका एक दूसरा नाम भी है, इसको बोलते हैं द रीपर्चेज रेट। गूगल करोगे तो रेपो रेट का दूसरा नाम आपको द रीपर्चेज रेट मिलेगा, ठीक है। बैंक रेट की डेफिनेशन डिट्टो सेम है, बस जहां पर शॉर्ट टर्म लोन लिखा है वहां पर लॉन्ग टर्म लोन लिख देना, ये लिखा लॉन्ग टर्म लोन लिख देना, डिट्टो सेम है। और बैंक रेट को हम डिस्काउंट रेट भी बोलते हैं, बस ये बात ध्यान रखना, बैंक रेट को डिस्काउंट रेट भी बोलते हैं। तो ये रिश्ता समझ में आया, ये चीजें क्लियर है। आगे आपको बताता हूं रिश्ता फिर से एक बार और समझ लो कि अभी तो आरबीआई लोन दे रहा था कमर्शियल बैंक को, कमर्शियल बैंक के पास कभी फालतू पैसा पड़ा होता है यार, तो वो उसको इस्तेमाल नहीं कर पा रहा होता, मतलब लोग चाह ही नहीं रहे लोन पे लेना उससे, तो वो उस फालतू पैसे को जमा करा देता है आरबीआई के पास। तो एक ऑप्शन होता ही है, कमर्शियल बैंक अपना पैसा आरबीआई के पास डिपॉजिट भी करा सकता है। तो आरबीआई भी कमर्शियल बैंक को इंटरेस्ट प्रोवाइड करता है, तो जो इंटरेस्ट प्रोवाइड करेगा आरबीआई उसको बोलते हैं रिवर्स रेपो रेट। देखा देखा कितनी आसानी से क्लियर हुआ। तो रिवर्स रेपो रेट क्या होता है? रिवर्स रेपो रेट भी एक इंटरेस्ट रेट है जो आरबीआई प्रोवाइड करता है कमर्शियल बैंक को उनके डिपॉजिट के बदले। शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म कुछ चक्कर नहीं है इसके अंदर, डिपॉजिट के बदले। तो यार ये डेफिनेशन भी आसान भाषा में लिख दी है। Reverse repo rate refers to the rate at which central bank accepts the deposit of commercial bank, that's it. मजा आ रहा है तो मजेदार तरीके से आप याद भी कर पाओगे, लैंग्वेज भी उस तरीके की लिखी है, ठीक है दोस्तों। तो मैंने बताया था उस सीक्वेंस में आपको चैप्टर पढ़ा रहा हूं जिस सीक्वेंस में आपको समझ में आएगा। जब ये वीडियो खत्म हो जाएगी तो आपको पता लग जाएगा कि हाँ भाई ऊपर से लेके नीचे तक सारे टॉपिक क्लियर हो गए हैं बुक के, ठीक है। मनी वाला भी आने वाला है, बार्टर सिस्टम भी आने वाला है, मनी क्रिएशन भी आने वाली, सब आने वाला है। लेकिन उससे पहले एक नया टॉपिक, मार्जिन रिक्वायरमेंट। ये जो डेफिनेशन लिखी है ये पढ़ने से पहले मेरी एक बात सुन लो।
जब हम बैंक से लोन मांगने जाते हैं ना, तो बैंक बोलता है क्या गारंटी है तो ये लोन वापस कर देगा, तो बैंक उसके बदले में कुछ ना कुछ जमानत के तौर पे गिरवी रखवाता है। तो गिरवी कुछ भी रखवा सकता है, गोल्ड भी ले सकता है, घर के कागजात भी ले सकता है, कोई भी प्रॉपर्टी के कागज ले सकता है। तो बैंक बोलता है अगर तुम मुझे 100 करोड़ की सिक्योरिटी दोगे, मतलब गिरवी रखवाओगे, कुछ भी गिरवी रखवाने को बोलते हैं कोलेट्रल, कोलेट्रल सिक्योरिटी, या फिर जो भी चीज गिरवी रखवाते हैं उसको हम मोर्टगेज भी बोलते हैं। मोर्टगेज नया शब्द है भाई, इसको ही पकड़ेंगे हम। 100 करोड़ का सामान अगर बैंक के पास गिरवी रखवाया है तो बैंक 100 करोड़ रुपए का लोन नहीं देता, इससे कम का लोन देता है, इससे कम का लोन देता है। मान लो कि बैंक ने लोन पास कर दिया इसके पीछे 80 का, तो ये लोन अमाउंट है। क्यों देता है कम का लोन? क्योंकि बैंक ये भी तो बोलता है भाई तेरे से ज्यादा रुपए का सामान हम अपने पास गिरवी रखवाएंगे तभी तो गारंटी है कि तू पैसे वापस देने आएगा मेरे, वरना तो, तो लेके फुर सोचेगा सामान बिक गया। नहीं, ऐसा नहीं। तो अब इन दोनों के बीच में जो अंतर रखा है बैंक ने 100 और 80 के बीच में, वो 20 है। यार इस 20 को बोलते हैं मार्जिन रिक्वायरमेंट। मार्जिन रख लिया ना बैंक ने, मार्जिन का मतलब ये गैप ही है। तो मार्जिन रिक्वायरमेंट की डेफिनेशन यहां से बहुत आसान हो जाती है, आप पढ़ोगे तो। मार्जिन रिक्वायरमेंट कोलेटरल यानी मोर्टगेज का वैल्यू और लोन अमाउंट के बीच का अंतर होता है। साफ लिखिए definition, margin requirement refers to the difference between value of mortgage and amount of loan. Easy है, ठीक है, अमाउंट ऑफ लोन और वैल्यू ऑफ मोर्टगेज के बीच का अंतर है, सीधी बात, ठीक है। यानी एक तरीके से अगर बता जाए वैल्यू ऑफ मोर्टगेज 100 है, अमाउंट ऑफ लोन 80 है, तो बीच का अंतर 20, ये हो गया। इसी तरीके से याद करो अपने वैल्यू और फॉर्मूला बना के, तो जिंदगी भर तक चीजें याद रहती है लंबे समय तक। अब आगे आप कोई एंट्रेंस दोगे अपने 12वीं के पेपर करने के बाद, तो उसमें भी ये चीज़ें बहुत काम आती है। सरकारी नौकरी के लिए बहुत सारे एंट्रेंस होते हैं, एसएससी का भी होता है, यूपीएससी का भी होता है, और भाई एनडीए का एग्जाम भी होता है। तो हर जगह Economics है, तहलका मचा रखा है Economics ने। तो ये क्वेश्चन सीआरआर एसएलआर से रिलेटेड बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मार्जिन रिक्वायरमेंट से रिलेटेड बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब देश की मनी सप्लाई को भी इंक्रीज और डिक्रीज करते हैं। कैसे इंक्रीज और डिक्रीज करते हैं, ये चीज determination of income and employment वाले चैप्टर में बताई गई है, ठीक है। तो लेकिन ये तो money and banking वाला चैप्टर है। अब इसके अलावा एक और हथियार होता है, सेंट्रल बैंक है ना, कमर्शियल बैंक को वैसे ही बोल देता है कि अब तू लोगों को लोन कम दे या लोगों को लोन ज्यादा दे। जैसे कि मेरा एक दोस्त है, वो कहता है मैं बैंक के पास लोन लेने गया और जिस दिन गया उस दिन ही लोन मिल गया। दूसरा दोस्त मुझसे बोल रहा है यार मैं बैंक के चक्कर काट रहा हूँ, धक्के खा रहा हूँ, मुझे बैंक वाले लोन नहीं दे रहे। फर्क क्या है? फर्क ऐसा ही है कि आरबीआई ने जब बोल रखा है कमर्शियल बैंक को कि धड़ाधड़ देश में लोन देते रहो, कोई पॉलिसी का हिस्सा होगा आरबीआई की, मॉनेटरी पॉलिसी बनाती है।
तो उस टाइम आरबीआई चाहती है कि देश के अंदर मनी का फ्लो बढ़ जाए, तो उस टाइम उसको जल्दी से लोन मिल गया। लेकिन जब आरबीआई ने बोल रखा है कमर्शियल बैंक को कि अभी लोन मत दो, तो बहुत लेट लोन मिलता है, कागज पूरे होने के बाद भी लेट लोन मिलता है। तो ऐसे जो आरबीआई कमर्शियल बैंक को गाइड करता है कि लोन ज्यादा देना है या कम देना है, ये फोर्सफुली भी करता है, ये रिक्वेस्ट के तरीके से अपील भी करता है, रिटर्न भी होती है, फोन पे ही बोल देता है, कैसे भी करके बोल सकता है। ये बड़ा इनफॉर्मल सा तरीका लगता है मुझे। इस तरीके को बोलते हैं मोरल सुएशन। मोरल सुएशन, सुएशन का मतलब प्रेशर बनाना होता है, कमर्शियल बैंक के ऊपर प्रेशर बना लेता है भाई। ये नया कॉन्सेप्ट है इसका, और इसका कोई लेना देना नहीं है, अलग-अलग चीजें हैं, ठीक है, है दोनों ही मतलब ये चीजें जो देश की मॉनेटरी पॉलिसी का हिस्सा हो। तो आगे बढ़ते हैं, सेंट्रल बैंक से रिलेटेड ही चीजें कर रहे हैं। अब नया कॉन्सेप्ट आ गया हमारे पास, ओपन मार्केट ऑपरेशन। इसको शॉर्ट में ओ एम ओज ऐसे लिख देता हूं मैं, लेकिन लिखना अलाउड नहीं है। सी आर आर लिखना अलाउड है, एस एल आर लिखना अलाउड है, वो शॉर्ट फॉर्म में चल जाएंगे, ये शॉर्ट फॉर्म में नहीं चलेगा। अब देखो, इसको समझने से पहले एक बात समझो, आप मानो किसी प्राइवेट कंपनी के शेयर खरीदना चाहते हो, शेयर डिबेंचर बॉन्ड होते हैं ना, तो कहां जाओगे खरीदने के लिए? शेयर ब्रोकर के पास जाना पड़ेगा, आसपास उनकी दुकानें दिखाई नहीं देती ना, तो ऑनलाइन भी खरीद लेते हैं आजकल तो लोग, तो खैर वो डिफरेंट बात है, लेकिन जाओगे तो किसी ब्रोकर के पास। लेकिन अगर आपको सरकारी कंपनी के शेयर खरीदने हो, शेयर को बोलते हो सिक्योरिटीज, सिक्योरिटीज भी बोलते हैं शेयर्स को, तो सरकारी कंपनी के शेयर खरीदने हो तो कोई प्राइवेट ब्रोकर नहीं बेच सकता उसको, आपको सरकारी कंपनी के शेयर खरीदने हो तो आरबीआई के पास जाना पड़ेगा। तो आरबीआई मार्केट में ओपनली सरकारी कंपनी के शेयर बेचता भी है और खरीदता भी है। बस इन्हीं हरकतों को आरबीआई की ओपन मार्केट ऑपरेशन बोलते हैं। मार्केट में ओपनली ऑपरेट कर रहा है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को कभी बेच रहा है कभी खरीद रहा है। इससे क्या करना चाहता है वो, ऐसा क्यों कर रहा है वो? इसलिए ऐसा कर रहा है, वो देश की मनी सप्लाई को ऊपर नीचे करता है। इससे कैसे कहता है, मान लो ये पब्लिक है, पब्लिक मान लो, बैंक मान लो, सबको बेचता है, सबसे खरीदता है, ठीक है। ये आरबीआई है। आरबीआई कहता है अगर हम लोगों को सिक्योरिटीज बेच देते हैं तो लोग हमारे पास पैसा जमा करा देंगे, भाई पैसा देंगे तभी तो सिक्योरिटी आएंगी, तो लोगों के पास से मनी का फ्लो कम हो जाएगा। तो यहां पर सरकार मनी सप्लाई को, मतलब आरबीआई मनी सप्लाई को कम करा देती है। क्यों कराती है? उसका कोई पर्पस होता होगा। वो determination of income and employment वाले चैप्टर में इन्फ्लेशनरी और डिफ्लेशनरी गैप को ठीक करने से रिलेटेड है, ठीक है। अगर आरबीआई पब्लिक वाले आरबीआई को बेचते हैं, यानी आरबीआई यहां पर बाय कर रहा है पब्लिक से शेयर्स, तो आरबीआई इसके बदले में मनी देता है। तो जब आरबीआई इसके बदले में मनी देता है तो पब्लिक के पास मनी का फ्लो बढ़ जाता है। कुल मिला के मनी की सप्लाई को आरबीआई कभी बढ़ा देता है, कभी कम कर देता है, ओपन मार्केट के थ्रू, ओपन मार्केट ऑपरेशन के थ्रू। तो इसकी डेफिनेशन में ये लाइंस आएगी जैसी बोली है, यानी लिखा है open market operation refers to the buying and selling of government securities in the open market to control money supply. Buying and selling of government securities के बाद एक लाइन लिख देना यार, बाय द सेंट्रल बैंक, ये लिखनी जरूरी है, सेंट्रल बैंक ये काम करता है। By the central bank for the purpose of controlling money supply. Control करना चाहता है मतलब इंक्रीज या डिक्रीज करना चाहता है। बड़ा इंपॉर्टेंट धाकड़ लेवल का टॉपिक है, जब ये आ जाता है पेपर में तो बच्चे परेशान हो जाते हैं, तो आपको परेशान होने की जरूरत है नहीं, क्योंकि ये चीज अगर आपको लग रहा है ना कि मैं बहुत जल्दी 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 बोल रहा हूँ, तो आपके हाथ में कंट्रोल है, सेटिंग में कर सकते हो आप मेरी आवाज को स्पीड स्लो कर सकते हो। अगर जो भाई धाकड़ लेवल का बच्चा रिवीजन के तौर पे देख रहा है इस वीडियो को, तो उसके पास भी ऑप्शन है, स्पीड बढ़ा दो अगर मैं स्लो बोल रहा हूँ, मतलब मेरी वॉइस की स्पीड को आप खुद एडजस्ट कर सकते हो, तो उस हिसाब से भी देख लेना। और नोट्स मैंने बता दिया कि आपको ऐप पे मिलते हैं, ठीक है दोस्तों। अब मनी सप्लाई का टॉपिक है। मनी सप्लाई क्या होता है? मनी सप्लाई सुन लो, पहली बात ऐसा लग रहा होगा नाम से कि मनी का कहीं फ्लो हो रहा है, मनी सप्लाई हो रही है, ऐसा नहीं है। आपकी जेब में कितने पैसे पड़े हैं, ये क्वेश्चन मैंने पूछा आपसे, तो आप अगर बोलो, सच बोल दो, झूठ बोल दो, कुछ भी बोल दो, मतलब अगर आपकी जेब में सौ रुपये पड़े हैं ना, तो आपकी मनी सप्लाई सौ रुपये है। ऐसे अगर किसी देश से पूछा जाता है कि एक कंट्री के पास कितने पैसे पड़े हैं, मान लो वो कंट्री बोल दे कि मेरे पास सौ करोड़ रुपया पड़ा है अभी एट प्रेजेंट एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे, तो सौ करोड़ रुपया उस देश की मनी सप्लाई है। यानी एक देश के पास कितने रुपए की स्टॉक पड़ी है उसको बोलते हैं मनी सप्लाई। इस बात को ध्यान रखना। अच्छा मैं इसको करेक्ट कर देता हूं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई, ये कभी-कभी हो जाता है हमारे साथ। तो क्रॉस कर दिया, ये हो गया, ये अपना इसी पे आ गया वापस, ठीक है ना। कंप्यूटर से पढ़ा रहे हैं, कंप्यूटर से कोई दिक्कत। हम्म, पेन का कलर हमारा वही चल रहा था, ठीक है, सॉर्टेड। तो एक देश के पास जितना ही पैसा रखा होता है उसको मनी सप्लाई बोलते हैं। इजी डेफिनेशन है, क्या लिखी है, money supply refers to the stock of money held with a country at a particular point of time. एक किसी पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे एक देश के पास जितने पैसे रखे हैं, अब पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम को ऐसे भी लिख देते हैं on a specific day. अब पॉइंट ऑफ टाइम यानी एक सेकंड में थोड़ी कैलकुलेट कर लेंगे, तो किसी भी दिन की बात हो सकती है। जैसे कि बात की जाए कि इकतीस मार्च दो हज़ार पाँच को इंडिया के पास कितना पैसा था, तो उस दिन की मनी सप्लाई है। इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को, इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस को, इकतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस, छब्बीस, जब की बात करें तो एक डेट की बात कर रहे हैं, इस दिन पैसा कितना है, तो ये मनी सप्लाई कैलकुलेट कर रहे हैं। और वैसे यार मनी सप्लाई अगर देश के पास टोटल पैसे कितने हैं ये अगर आपको पता करना है तो ये पता कर लो कि पब्लिक के पास कितना कैश रखा है जो सर्कुलेशन में चल रहा है, पहली बात। दूसरा, पब्लिक के पास कितना पैसा रखा है जो पब्लिक ने बैंकों में जमा करा रखा है, ठीक है। तीसरी बात, हमारे देश के रिजर्व बैंक ऑफ India के पास विदेशी लोगों का कितना पैसा रखा है। तीन चीजों को ऐड कर दो तो देश की टोटल मनी सप्लाई आ जाती है। यानी जब भी मनी सप्लाई को कैलकुलेट करना होता है तो हम क्या करते हैं, करेंसी जो चल रही है पब्लिक के पास सर्कुलेशन में, करेंसी इन सर्कुलेशन, कि हमारे पास जो डेली हम सामान खरीद रहे हैं ये पता कर लो, प्लस बैंक के पास कितना डिमांड डिपॉजिट है, तो यहां लिखा demand deposits with commercial banks, commercial banks ये पता कर लो, और पता कर लो आरबीआई के पास कितना डिपॉजिट है, तो इसको बोलते हैं अदर डिपॉजिट्स विद आरबीआई। भैया इन तीन चीजों को ऐड कर दो, मान लो दस रुपए इसके पास है, दस रुपए इसके पास है, दस रुपए इसके पास है, तो उस कंट्री की मनी सप्लाई तीस रुपया हो गई। अब इसको शॉर्ट में क्या बोल देते हैं, इसको शॉर्ट में बोल देते हैं करेंसी इन सर्कुलेशन को CC, demand deposit with commercial bank को डीडी, और इसको अदर डिपॉजिट को बोल देते हैं ओडी। लेकिन आप ये भी ध्यान रखना, ये आरबीआई है, ये कमर्शियल बैंक है, ये currency in circulation with public है। हरे रंग से लिखता हूं वापस ताकि चीज क्लियर रहे। विद पब्लिक है, पब्लिक का लिखना बहुत जरूरी है। इन तीन चीजों को ऐड कर दो, देश की टोटल मनी सप्लाई आपको पता लग जाएगी। अब एक बात ध्यान से सुनना मेरी, यहां पर जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो बच्चे डिटेल में पढ़ना चाहते हैं वो मेरी बात सुनो। डिमांड डिपॉजिट आपको पता ही है, यहां पर फिक्स्ड फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट के अंदर जो पैसा है और आरडी अकाउंट में जो पैसा है वो नहीं जुड़ रहा, ये एक तरीके से नेट डिमांड डिपॉजिट है। अब एक बैंक के पास है ना, यही सुन लो, ये अंदर की बात बता रहा हूं, अंदर खाते की बात जो किसी को जनरली पता होती नहीं है। एचडीएफसी बैंक के पास पब्लिक ने सौ करोड़ रुपए जमा कराया, इस बैंक के पास दूसरे बैंक भी पैसा जमा कराते हैं। मान लो दूसरे बैंकों ने इसके पास बीस करोड़ रुपए जमा कराया और ये सारा पैसा सेविंग अकाउंट का है, तो ये बैंक बोलता है मेरे पास टोटल एक सौ बीस करोड़ रुपया है और ये सारा डिमांड डिपॉजिट है, क्योंकि पब्लिक जब चाहे तब निकाल सकती है। ठीक है, इसमें जो पब्लिक का पैसा है ना, इसको बोलते हैं नेट डिमांड डिपॉजिट, और इन दोनों को टोटल कर दो एक सौ बीस, तो ये है ग्रॉस डिमांड डिपॉजिट। तो यार हमारा लेन देन नेट डिमांड डिपॉजिट से है, जो दूसरे बैंकों ने बैंकों के अंदर पैसा जमा करा रखा है उसको काउंट नहीं करते, क्योंकि वो दूसरे बैंकों का पैसा भी तो इनका ही पैसा है, पब्लिक का ही है, तो डबल डबल ना हो जाए इसलिए नेट डिमांड डिपॉजिट लिखना जरूरी है। और इसके ऊपर नेट डिमांड डिपॉजिट और ग्रॉस डिमांड डिपॉजिट के ऊपर डीप क्वेश्चन आ रखा है, इसलिए बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, तो मैंने वो बात सोचा आपको क्लियर कर दूं, ठीक है ना, ठीक है। और दोस्तों ये पूछ लेता है ये अदर डिपॉजिट विद आरबीआई क्या है, क्या ये हमारे देश के लोगों का पैसा है? हमारे देश के लोग यानी पब्लिक तो आरबीआई के पास पैसा जमा ही नहीं करा सकते, कमर्शियल बैंक जमा कराते हैं, तो क्या ये वो पैसा जो कमर्शियल बैंक ने जमा करा रखा है? वो भी नहीं है। ये पैसा वो है जो फॉरेन लोगों ने, फॉरेन कंट्री की गवर्नमेंट भी हमारे आरबीआई के पास पैसा जमा करा देती है। यहां लिख दूं फॉरेन, फॉरेन गवर्नमेंट या फॉरेन बैंक जो भी पैसा आरबीआई के पास जमा कराते हैं ये वो पैसा है। तो देश का टोटल पैसा पता लग जाता है। तो अब आपको मेन बात बताता हूं, हमारे देश में टोटल कितना पैसा पड़ा है इस बात को पता करने के चार तरीके हैं। पहले तरीके को बोलते हैं एम वन, दूसरा एम टू, तीसरा एम थ्री, चौथा एम फोर। ये जो तरीका बताया है ये है एम वन, यानी मनी सप्लाई को कैलकुलेट करने के चार मेजर हैं। स्टार्टिंग के दो को बोलते हैं नैरो मनी मेजर, इन दोनों को बोलते हैं ब्रॉड मनी मेजर। ये नैरो मनी सप्लाई हो गई, ये ब्रॉड मनी सप्लाई, ब्रॉड मतलब फैली हुई। क्यों बोलते हैं ऐसा? क्योंकि ये ज्यादा लिक्विड है एम वन और M two, M three M four ज्यादा लिक्विड नहीं है। ज्यादा लिक्विड क्या होता है? लिक्विड का मतलब कैश में कन्वर्ट कराना है ना, और यहाँ पर इसका मतलब है लिक्विड का मतलब जिसको पब्लिक जल्दी निकाल सकती है, तो ये सारा पैसा निकाला जाता है। अब तुम बोलोगे सर इतने सारे तरीके क्यों हैं? भाई ये तो मेन तरीका है, मोटा मोटा यहाँ से पता लग जाता है कि देश के पास पैसा कितना है। दूसरा आपको बताऊं, जो अकाउंट सेविंग अकाउंट या फिर आरडी या फिक्स डिपॉजिट अकाउंट हम बैंक के पास खोल रहे थे, ऐसे अकाउंट पोस्ट ऑफिस में भी खोले जाते हैं। पोस्ट ऑफिस सरकारी होते हैं, तो यार वो पैसा भी तो देश का पैसा है, उसको भी एनालाइज करने का तरीका है। तो हमारे पास तीन तरीके और है मनी सप्लाई को कैलकुलेट करने के लिए, ठीक है, वो बता रहा हूं। पहला बता दिया था एम वन, एम टू से अगर कैलकुलेट करोगे तो ये जो भी पैसा एम वन में डाला है वो प्लस जो भी पोस्ट ऑफिस के अंदर हमने सेविंग अकाउंट जमा करा रखा है उसको और नोट ऐड कर देना, ठीक है। फिर एम थ्री निकालना है तो M one plus net time deposit of bank, bank के पास टाइम डिपॉजिट मतलब ये बात हो रही है फिक्स्ड डिपॉजिट भी और आरडी अकाउंट के अंदर जो पैसा है वो भी। घबराना मत इस चीज को लेकर, मतलब ठीक चल रही है। और अगर एम फोर कैलकुलेट करना है तो जो भी एम थ्री में था, यानी एम वन भी था, M three plus total deposit of post office, post office के अंदर सारा पैसा जमा करो, यहां तो सिर्फ सेविंग अकाउंट का पैसा था ना, इसमें एफडी भी होता है आरडी भी होता है, सारा जमा करो, बस ये एक्सक्लूड कर दो एनएससी। एनएससी को बोलते हैं national saving certificate, national saving certificate कभी इशू हुए थे, आजकल नहीं है ये यार, तुम्हें जानना ही नहीं इसके बारे में, बस ये एक्सक्लूडिंग जान लो, इतना काफी है। सबसे खास बात एम वन है जो पूरी डिटेल में बताई। आपसे पूछ लेगा कि मनी सप्लाई के कंपोनेंट्स कौन से हैं, तो आप चुपचाप से ये तीन लिख देना, जब तक वो ये ना बोले कि M two, M three, M four के कंपोनेंट्स कितने हैं, तब तक यही लिखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, मॉनेटरी पॉलिसी क्या होती है? देखो हमारे देश के अंदर दो तरीके की पॉलिसी बनाई जाती है मोटे मोटे तौर पे। एक देश की सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है, उसको बोलते हैं फिस्कल पॉलिसी। एक हमारे देश का आरबीआई यानी सेंट्रल बैंक बनाता है, उसको बोलते हैं मॉनेटरी पॉलिसी। ये क्या बनाता है? ये ऐसी पॉलिसी बनाता है जिससे कभी मनी सप्लाई इंक्रीज हो जाती है, कभी मनी सप्लाई डिक्रीज हो जाती है। तो मनी सप्लाई को बदलने से रिलेटेड जो आरबीआई पॉलिसी बनाता है उसको बोलते हैं मॉनेटरी पॉलिसी। तो लिखा है it refers to the policy made by the central bank, ठीक है, made by the central bank, यहाँ सेंट्रल बैंक आना चाहिए और जो बाय लिखा है इसको हटा दो, made by the central bank related to change in money supply, money supply से चेंज करने रिलेटेड। अगर आपको देखो याद करने की टेक्निक बताऊं तो ये C R R, S L R, bank rate, repo rate, reverse repo rate, L R R, margin requirement, ये सब चीजें मैंने आपको पढ़ाई है। पढ़ाया तो ओपन मार्केट ऑपरेशन भी है, मोरल सुएशन भी है, लेकिन उसको छोड़ दो। इनमें से किसी भी चीज का रेशो बढ़ा दो तो देश के अंदर मनी सप्लाई कम हो जाएगी। मनी सप्लाई को मैंने एमएस लिख दिया, ऐसा करता है आरबीआई। क्या डिटेल यहाँ नहीं बता रहा, अभी ट्रिक बता रहा हूं यहाँ पर, ठीक है। और इनमें से किसी को भी कम कर दो, लाइक सीआरआर को कम कर दिया तो मनी सप्लाई इसकी वजह से बढ़ जाएगी। एमसीक्यू क्रैक करना बता रहा हूं, किसी भी चीज को कम कर दो मनी सप्लाई बढ़ जाती है, किसी भी चीज को बढ़ा दो मनी सप्लाई कम हो जाती है। यानी किसी भी रेशियो और मनी सप्लाई के बीच में उल्टा रिलेशन है, ठीक है जी। हाँ, अब सेंट्रल बैंक की बात करेंगे, फंक्शंस लिखे हैं, डेफिनेशन बताऊंगा। हमारे देश में जो आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, उसके आपको ये मोटे मोटे तौर पर छह फंक्शन करने हैं, पढ़ने नहीं है अभी, एक एक फंक्शन में बताऊंगा तब पढ़ने हैं। देखो आरबीआई एक ऐसी अथॉरिटी है जो हमारे देश के सारे बैंकिंग सिस्टम को कंट्रोल कर रही है। चाहे कोई भी टाइप ऑफ बैंक हो, बैंक अगर किसी को खोलना है तो आरबीआई से परमिशन लेनी पड़ती है, बिना आरबीआई से परमिशन लिए बैंक नहीं खुल सकते। तो आरबीआई तो कंट्रोलिंग अथॉरिटी है, सबसे बड़ी हेड अथॉरिटी हो गई। तो इसमें एक बात जान लो, आरबीआई बोलता है कि पब्लिक जो आम जनता है उससे मैं डील नहीं करूंगा, क्योंकि आम जनता से डील कर रहे हैं कमर्शियल बैंक, आरबीआई डील करता है कमर्शियल बैंक से। अब बीच में क्वेश्चन आता है एक, सर सरकार क्या है, सरकार का अकाउंट किसके पास होता है? भाई सरकार से भी डील करता है आरबीआई। आरबीआई हमारे देश में पैसे भी छापता है, पैसे छापने से रिलेटेड एक अमेजिंग फैक्टर जो बताऊंगा। तो ये कुछ फंक्शंस हैं जो लिखा है, पहले currency authority, bankers bank and supervisor, government bank agent and adviser, lender of the last resort, custodian of nations gold and foreign exchange reserve और कंट्रोलर ऑफ मनी सप्लाई। सारे बताता हूं एक एक करके, इनके दूसरे तीसरे चौथे नाम है वो भी क्लियर करता हूं। पहले नंबर पे आरबीआई का पहला फंक्शन करेंसी अथॉरिटी, पेन का कलर कर लो या स्काई ब्लू सा। पहला भाई इस करेंसी अथॉरिटी का फंक्शन बोलता है कि आरबीआई के पास अधिकार है, वो देश में करेंसी प्रिंट कर सकता है। प्रिंट करता है, हमारे देश में जो पैसे छपते हैं आरबीआई छापता है। लेकिन हमारे देश में कौन से पैसे छपते हैं? कॉइन्स भी होते हैं और नोट्स भी होते हैं, करेंसी नोट्स। करेंसी नोट में एक रुपया छोड़कर सारे पैसे आरबीआई छापता है, कॉइन्स आरबीआई नहीं बनाता। ये सारा कॉइन्स और एक रुपये का नोट बनाने का काम ये हमारे देश में सरकार की एक मिनिस्ट्री है, तो बोलते हैं ministry of finance. Ministry of finance ये बनाती है भाई, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का हिस्सा है, सेंट्रल गवर्नमेंट की बात कर रहा हूं।
अब पता है क्या, आरबीआई का जो हेड होता है उसको बोलते हैं गवर्नर। जिस भी नोट पे गवर्नर के सिग्नेचर होंगे वो सारे नोट आरबीआई ने बनाए हैं। एक रुपए से ऊपर के नोट, यानी दो रुपए से लेकर ऊपर के जितने भी डिनोमिनेशन के नोट है, दो का, पांच का, दस का, बीस का, पचास का, सौ का, दो सौ का, पांच सौ का, दो हजार का, ये सारे नोट आरबीआई बनाता है। एक रुपए का नोट पे आरबीआई के गवर्नर के साइन नहीं होते, इस पे फाइनेंशियल सेक्रेटरी ऑफ इंडिया के साइन होते हैं, यानी जो फाइनेंशियल मिनिस्ट्री है उस पे सेक्रेटरी होता है एक, उसके साइन होते हैं एक रुपए के नोट पे, और कॉइन्स पे साइन नहीं होते, ठीक है। तो कॉइन्स सारे के सारे कॉइन्स होते हैं मिंट, कॉइन्स के लिए वर्ड यूज करते हैं मिंट, और करेंसी होती है प्रिंट, ध्यान रखना। तो आरबीआई का करेंसी अथॉरिटी का फंक्शन है, यानी आरबीआई के पास अथॉरिटी है करेंसी प्रिंट करने की, मेन मेन तो वही है, इसलिए इसको करेंसी अथॉरिटी बोलते हैं। एक नाम और है इसका, इसको monopoly of printing currency notes भी बोलते हैं, यानी आरबीआई के पास मोनोपोली है, यानी मोनोपोली का मतलब होता है एक अधिकार, अकेला बंदा आरबीआई के पास है। बीच में क्या गड़बड़ी है वो बता दी मैंने कि थोड़ा सा मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस भी बीच में कूद जाती है, ठीक है। फिर इसी फंक्शन को बैंक ऑफ इश्यू भी बोलते हैं, तो अकेला फंक्शन इतने नामों से जाना जाता है, तो जान लो। इसके एक्सप्लेनेशन में हम ये भी बताएंगे कि एक देश टोटल कितना पैसा छाप सकता है। हैं, ये क्या हुआ, ये अगर तुम्हें पता लग जाए तो मजे ना आ जाए, कितना पैसा छाप सकता है एक कंट्री, कितना पैसा छाप सकती है बताओ? उतना पैसा छाप सकती है, नॉर्मल लोग बोलेंगे जितना उस देश के पास गोल्ड पड़ा हो, गोल्ड का रिजर्व पड़ा हो, नहीं, ये प्लस उसके पास फॉरेन करेंसी का रिजर्व भी होना चाहिए, उसको फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बोलते हैं, फॉरेक्स रिजर्व। मान लो एक देश के पास सौ रुपए का गोल्ड पड़ा है, सौ रुपए की फॉरेन करेंसी पड़ी है, तो दो सौ रुपए वो प्रिंट कर सकता है। साथ में और आता है कुछ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज भी होनी चाहिए दूसरे देश की, खैर इसको छोड़ दो, दो ही आइटम ध्यान रखो, ठीक है ना, लिख ही देते हैं चलो। दूसरे देश की गवर्नमेंट सिक्योरिटीज भी होती है, उसके बराबर भी पैसा छाप सकता है। तो सौ रुपए की अगर ये है तो इन तीनों को मिला दो, सौ सौ सौ, तो तीन सौ रुपए छप सकते हैं। इसको मिनिमम रिजर्व सिस्टम बोलते हैं। ये जो तरीका है पैसा छापने का, इसको हर एक कंट्री बेसिकली फॉलो करती है। अब क्वेश्चन आएगा कि इससे ज्यादा छाप दिए तो क्या होगा, कमेंट सेक्शन में बताओ क्या होगा, Economics के स्टूडेंट हो, बड़ा इजी क्वेश्चन है। हाँ जी, पहला फंक्शन डिटेल में एक्सप्लेन करके बता रखा है यहाँ पर आपके लिए है, और एक एक चीज यहाँ पर ये भी बता दिया कि किसके इक्वल करेंसी प्रिंट कर सकता है वो, ठीक है, और अकेली सोल मोनोपोली है, मतलब अकेला राइट है, और इसको फंक्शन को बैंक ऑफ इश्यू भी बोलते हैं और करेंसी अथॉरिटी भी बोलते हैं। ये पढ़ना आपका काम है कि दो रुपया और उससे ऊपर के करेंसी नोट सारे छापता है, ठीक है जी। पहला फंक्शन हो गया। दूसरे फंक्शन में ये बताया जाएगा कि बैंक किसको बोलते हैं। तो बताओ बैंक किसको बोलते हैं, कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो बैंक यार ऐसी कोई पैसों का इंस्टीट्यूट है इसके अंदर हम लोग पैसा भी जमा करा सकते हैं और वो हमें लोन भी देता है। तो आरबीआई हमारा बैंक नहीं है, कमर्शियल बैंक का बैंक है, ठीक है। तो अगला फंक्शन यही है, आरबीआई दूसरा फंक्शन।
Bankers bank and supervisor, supervisor भी लिखा है। तो बच्चे जब ये फंक्शन आता है ना, एक्सप्लेन कर आते हैं बैंक का बैंक कैसे है, पूरे नंबर नहीं मिलते, क्योंकि एक्सप्लेन यहां पर करने का तरीका है how to right answer देख लो ना, आंसर कैसे लिखने हैं। एक पैराग्राफ में ये बताया है कि बैंकर्स बैंक कैसे है आरबीआई, दूसरे पैराग्राफ में ये बताया है कि उसका सुपरवाइजर कैसे है। अब बैंकर किसको बोला है? Punjab National Bank, State Bank of India, ICICI, यहां पर हमारे अकाउंट होते हैं, इनको बोला है बैंकर। इनका भी बैंक आरबीआई। तो बैंक होने का मतलब लोन पे देना पैसा और उनका पैसा डिपॉजिट रखना। तो आरबीआई कहता है कि मैं कमर्शियल बैंक को लोन पे भी देता हूं पैसा, उनका पैसा अपने पास डिपॉजिट भी रखता हूं, तो मैं उनका बैंक हुआ कि नहीं हुआ? हुआ बैंक। तो पॉइंट नंबर वन जस्टिफाइड, ठीक है। दूसरा, सुपरवाइजर किसको बोलते हैं? सुपरवाइजर वर्कर से काम करवाता है, सुपरवाइजर वर्कर्स को ट्रेनिंग देता है, सुपरवाइजर वर्कर को गाइड करता है, सुपरवाइजर वर्कर्स के बीच में लड़ाई झगड़ा होता है तो उसको सॉल्व कराता है। तो आरबीआई भी बोलता है कि मैं कमर्शियल बैंक को टाइम टू टाइम गाइड करता रहता हूं, क्या खतरे हैं आगे जिंदगी में और क्या अपॉर्चुनिटीज आगे जिंदगी में। तो ये टाइमली गाइड करने का जो फंक्शन है इसको सुपरवाइजर बोलते हैं। तो वर्ड भी यहां पर लिखा हुआ है, it guides the commercial bank about future threats, ठीक है ना, और अवेयर करता रहता है। तो यार दो पॉइंट में इसको एक्सप्लेन किया हुआ है आपके लिए। मैं रीडिंग मटेरियल यहाँ पर रखूंगा, चाहो तो आप वीडियो को पोस्ट करके यहीं पढ़ सकते हो, नहीं तो आपको पता ही है नोट्स कहाँ मिलेंगे, ठीक है, PDF मिल जाएगी पूरे नोट्स की PW की ऐप पे। कोई दिक्कत परेशानी आ रही है तो कमेंट सेक्शन बता दो, जिस बच्चे को नहीं मिल रही वो बता दो, आसान तरीका फिर बता दिया जाएगा। थर्ड फंक्शन आरबीआई का, कहता है हम सरकार के बैंक हैं, सरकार के एजेंट भी हैं, सरकार के एडवाइजर भी हैं। एडवाइजर, अब सरकार का बैंक कैसे है? आरबीआई बोलता है सरकार के पैसे हम अपने पास जमा भी कराते हैं, सरकार को हम लोन भी देते हैं, तो हम सरकार के बैंक हो गए। चलो जी, बैंक का फंक्शन यहां निपट गया। फिर एजेंट कैसे है? यार एजेंट तो वो बंदा होता है ना, तुम उसको बोलो जा मेरा बिजली का बिल जमा करा के आ, जमा करा के आता है। तुम उसको बोलो जा एक गिलास पानी लेके आ, पानी लाएगा वो? पानी लाने वाला तो वो नहीं होता। तो तुम बोल सकते हो जा मेरे लिए शेयर खरीद के ला। तो जो आपको कुछ एजेंटरी सर्विस प्रोवाइड करे वो एजेंट होता है। आरबीआई भी गवर्नमेंट को बोलता है जितनी भी सरकारी कंपनी है पीएसयू, मैं उनके अकाउंट्स देख लूंगा। जैसे प्राइवेट कंपनी के अकाउंट सीए देखता है, तो आरबीआई गवर्नमेंट कंपनी के अकाउंट्स को मैनेज करता है, जो गवर्नमेंट ने उधार ले रखा है उसको मैनेज करता है, तो बहुत सारी एजेंटरी सर्विस प्रोवाइड करता है। और एडवाइजर भी है भाई, एक पॉलिसी आरबीआई बनाता है तो एक पॉलिसी सरकार बनाती है, तो आरबीआई भी सरकार को मनी सप्लाई के बारे में, महंगाई के बारे में एडवाइस देता रहता है, ठीक है ना। तो यहां पर लिखा है central bank acts as an agent of the government as it provide various agency services. Agency service provide करता है ना, जैसे कि पब्लिक डेट को मैनेज करना। पब्लिक डेट क्या होता है? जो सरकार ने उधार लिया हुआ उसको पब्लिक डेट बोलते हैं, ठीक है। और सरकार के बिहाफ पे पेमेंट भी प्रोवाइड करता है, ठीक है।
थर्ड नंबर का थर्ड पॉइंट यहाँ लिखा हुआ है, मैं ऐसे नहीं भूलता भाई, बोल रखा है ना, तीन पॉइंट है तो तीन बनेगा, पहला, दूसरा और तीसरे नंबर का ये रहा, ठीक है। और टाइमली एडवाइस करता रहता है कि इस मार्केट की क्या स्टेट है और इकोनॉमी की क्या स्टेट है, क्या पोजीशन है इकोनॉमी की। तो तीन फंक्शन यहाँ खत्म होते हैं। चौथे नंबर में मेरे को शाहरुख खान याद आ जाता है। शाहरुख खान ने एक बार बोला था कि गौरी खान उसका लास्ट रिजॉर्ट है। लास्ट रिजॉर्ट एक इंग्लिश का फ्रेज है, इसका मतलब होता है कि एंड पे, आखिरी टाइम पे कौन काम पे आता है, जो तुम्हारे एंड टाइम पे काम आएगा ना वो तुम्हारा लास्ट रिजॉर्ट है। तो ऐसे आरबीआई बोलता है मैं कमर्शियल बैंक का लास्ट रिजॉर्ट हूं। जब कमर्शियल बैंक के कोई काम नहीं आ रहा होता ना तो आरबीआई काम आता है। जब कमर्शियल बैंक के पास पैसे नहीं होते ना, कैश नहीं होता, तो आरबीआई उसको उधार देता है। उधार देने को बोलते हैं लेंड करना। तो चौथा फंक्शन दोस्तों लिखा है lender of the last resort, end time पे यही काम में आएगा, ठीक है ना, ओके, काम में आएगा तो लोन यही देगा। तो लिक्विडिटी क्राइसिस बोलते हैं, जब कमर्शियल बैंक के पास कैश की शॉर्टेज, कैश क्राइसिस आ जाएगा तो यही गिव्स लोन्स लिखा है ना। हाँ, लोन किसके बदले देगा भाई, इनसे कुछ अप्रूव्ड सिक्योरिटीज लेगा। अप्रूव्ड सिक्योरिटीज वो होती है जिनकी कोई वैल्यू, मतलब खाली कागज नहीं, वैल्यू मतलब कोई कंपनी की औकात हो, उस कंपनी की सिक्योरिटीज हो बैंक के पास, तो आरबीआई रख लेता है अपने पास और बदले में पैसे दे देता है। जब कोई भी लोन नहीं दे रहा होगा, मतलब बैंकों को भी लोन की जरूरत पड़ती है भाई, पड़ती है। अच्छा, एक बैंक दूसरे बैंक से भी लोन ले सकता है, उस लोन को बोलते हैं कॉल मनी। पंद्रह दिन के अंदर वापस करनी पड़ती है, मतलब पंद्रह दिन का उधार दोनों के अंदर चल सकता है। अगले फंक्शन पे आते हैं, चार फंक्शन हो गए हैं। अब आपको एक बात बताऊं मैं मेन, अगर आपको गोल्ड खरीदना हो कहां से लाओगे? सोनार के पास जाओगे ना, ज्वेलर के पास। वो ज्वेलर गोल्ड कहां से लाता है? आरबीआई के पास से। मेनली आरबीआई के पास ही देश का सोना रखा होता है, वहां से आता है सोना। अगर तुम्हें डॉलर चाहिए तो कहां से लाओगे? तुम बोलोगे करेंसी एक्सचेंज करने वाली बतेरी दुकानें हैं, वो कहां से लाते हैं? वो बोलेंगे बैंकों से लाते हैं। बैंक कहां से लाएंगे? आरबीआई से। आरबीआई के पास स्टॉक रखी हुई है फॉरेन करेंसी की और गोल्ड की। तो देश का गोल्ड और देश के पास जो फॉरेन करेंसी की स्टॉक है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बोलते हैं उसको, वो आरबीआई की कस्टडी में रहता है। तो आरबीआई का जो फंक्शन बन जाता है पांचवें नंबर का, ये है custodian of nations gold and foreign exchange reserve, ध्यान रखना, ठीक है। एक्सप्लेनेशन आपके सामने है, मजेदार तरीके से दी हुई है, ठीक है। अगर किसी बंदे को फॉरेन करेंसी में कोई पेमेंट करनी पड़ती है तो he has to apply to the central bank, लिखा भी हुआ है, तो एक रूटीन वाली बात लिखी हुई है। आगे अब बता दिया भाई छठे नंबर का फंक्शन, ये है कंट्रोलर ऑफ मनी सप्लाई, या फिर इसको बोलते हैं controller of credit. Controller of credit, credit का मतलब उधार होता है। जितना पैसा ज्यादा मार्केट में उधार पे जाता है उतनी ज्यादा देश में मनी सप्लाई बढ़ जाती है, जितना उधार पे कम जाता है उतनी मनी सप्लाई कम हो जाती है। तो आरबीआई बोलता है कि मनी सप्लाई बढ़ानी है तो उधार पे पैसा ज्यादा दे दो। तो इस चीज को भी कंट्रोल करता है आरबीआई। जैसे मैंने बताया था सीआरआर, एसएलआर, एलआरआर, किसी को भी बढ़ा दो मनी सप्लाई कम, और बढ़ाएगा कौन? आरबीआई। मैं बता रहा हूँ हर तीन महीने में आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी को रिवाइज करता रहता है, मतलब बदलता रहता है। हर तीन महीने में सीआरआर, एसएलआर इनकी वैल्यू को चेंज करता रहता है। तो आरबीआई इन चीजों के थ्रू देश के अंदर मनी सप्लाई को कभी इंक्रीज करता है, कभी डिक्रीज करता है, जैसी व्यवस्था हो वैसी। सातवें नंबर पे एक फंक्शन और है, इसके लिए लिखा है कंट्रोलर ऑफ क्रेडिट इसको बोलते हैं, ठीक है। आ, इसको बोलते हैं क्लियरिंग हाउस फंक्शन। ये आरबीआई ने अपने पास एक ऑफिस बनाया हुआ है जिसको बोलते हैं क्लियरिंग हाउस। इस ऑफिस के अंदर बहुत सारे बैंकों के आपस में पेमेंट की सेटलमेंट की जाती है। तो पेमेंट सेटलमेंट होता है, चेक वेक का मसला हल किया जाता है यहाँ पर। तो ये भी एक आरबीआई का फंक्शन है। तो आपने ध्यान मेनली छह रखने हैं, तो सातवें नंबर। अगले पूछ जाते हैं दोस्तों, क्वेश्चन ही पूछ लिया, व्हाट इज सेंट्रल बैंक। कितना आसान काम हो गया ना। सेंट्रल बैंक हमारे देश की सबसे बड़ी पैसों को संभालने वाली अथॉरिटी है, जो पूरा बैंकिंग सिस्टम संभाल रही है। तो यहाँ पर डेफिनेशन आसान लेवल पे, the central bank is the apex monetary institution which control the entire money and banking system of the country. पूरा money and banking का जो सिस्टम है पूरे देश में वही कंट्रोल कर रही है। इससे आसान लेवल की डेफिनेशन आपको कहीं मिल जाए ना तो नाम बदल देना मेरा, बहुत ईजी डेफिनेशन है, कहीं नहीं मिलेगी आपको इससे ईजी डेफिनेशन। अब पूछ लो sir what is commercial bank, तो कमर्शियल बैंक एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है which accept the public deposit and provide loan to the public. ठीक है, जितने भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, मतलब पैसों की कंपनियां हैं, इंश्योरेंस कंपनी है, स्टॉक मार्केट है, इन सबसे कमर्शियल बैंक अलग होते हैं। अलग इसलिए होते हैं क्योंकि कमर्शियल बैंक के पास दो खास बातें हैं। एक तो चेक फैसिलिटी सिर्फ कमर्शियल बैंक के पास है, यानी कमर्शियल बैंक में तुम अकाउंट खुलवाओगे तो आपको चेक की फैसिलिटी मिलेगी, कोई इंश्योरेंस कंपनी नहीं देती, कोई पोस्ट ऑफिस नहीं देता, सिर्फ कमर्शियल बैंक देंगे। दूसरा, कमर्शियल बैंक के पास मनी क्रिएशन का एक स्पेशल काम होता है, मनी क्रिएट करते हैं, क्रेडिट क्रिएशन, वो चीज आपको पढ़ाऊंगा कैसे करते हैं। वो पढ़ाने से पहले मनी मल्टीप्लायर का एक कॉन्सेप्ट आएगा। भाई मनी मल्टीप्लायर को काफी सारे नामों से जाना जाता है, इसको डिपॉजिट मल्टीप्लायर भी बोलते हैं, इसको क्रेडिट मल्टीप्लायर भी बोलते हैं। लिख देता हूं, नाम तो जान नहीं है। इसका फॉर्मूला होता है one upon legal reserve ratio. इसको सिर्फ रिजर्व रेशो भी बोल देते हैं। जिस जिस बुक में इसका फॉर्मूला वन अपॉन सीआरआर लिखा है ना, वो गलत लिखा है, ठीक है। और एक और फॉर्मूला बन सकता है one upon CRR plus S L R, क्योंकि इन दोनों को टोटल करके तो ये आता है ना, ये फॉर्मूला है। तो मनी मल्टीप्लायर बताता है कि एक बार मनी प्रिंट करेंगे तो उसका मल्टीपल इफेक्ट क्या होता है देश पे। देखो क्या होता है, अगर तुम सोचो कि सौ रुपए का नोट छाप दिया आरबीआई ने तो उससे सिर्फ सौ रुपए का सामान खरीदा जाएगा, नहीं, गलती कर रहे हो। अब ये कॉन्सेप्ट समझने के लिए आप सब कुछ भूल के सिर्फ ये सोचो पूरे देश के अंदर एक ही नोट है सौ रुपए का, एक ही नोट है सौ रुपए का, और वो तुम्हारे पास आ गया, तुम्हारा नाम ए है, तुमने मान लो सौ रुपए के छोले भटूरे खरीद लिए बी से, तो अब वो नोट बी के पास आ गया, ठीक है, यानी ऑलरेडी सौ रुपए का सामान खरीदा जा चुका है उस नोट से। छोले भटूरे वाले बंदे ने दुकान से राशन लेके आ गया सौ रुपए का, लाता है छोले लाएगा, मैदा लाएगा, मसाले लाएगा, आलू लाएगा, तो सौ रुपए का और सामान आ गया एक ही नोट से, देश के अंदर एक ही नोट चल रहा है ना। ये राशन वाला गया सब्जी वाले के पास, इसने अपने घर के लिए सब्जी खरीद ली सौ रुपए की, एक ही नोट तीन जगह घूम गया। ये नोट कितनी बार घूमता है ये बताता है मनी मल्टीप्लायर। अब तुम कहोगे यार ये सच्चाई में कैसे पता लग सकता है? सच्चाई में पता नहीं लग सकता, लेकिन यहाँ पर ये अज्यूम कर लेंगे ना कि जिसको भी पैसे मिलते हैं, लाइक ए ने सौ रुपए के छोले भटूरे बी से खरीदे, तो बी ने पहले ये पैसे बैंक के अंदर जमा करे होंगे तब उसने खर्चे होंगे। अगर ऐसा अज्यूम कर लेंगे तो पता लग जाता है कि एक नोट कितनी बार घूमेगा। तो ये मनी मल्टीप्लायर जो असली में पता लगता है हमारे देश के अंदर, वो एग्जैक्ट नहीं होता, लेकिन काफ़ी हद तक सही पता लगता है, क्योंकि लोग बैंकों में पैसा जमा कराते हैं। क्या बोल रहा हूं मैं, ये अब समझ में आएगा आपको क्रेडिट क्रिएशन के कॉन्सेप्ट से। क्रेडिट क्रिएशन को दोस्तों मनी क्रिएशन के नाम से भी जाना जा रहा है, और ये स्पेशल फंक्शन है जो सिर्फ कमर्शियल बैंक करते हैं, सेंट्रल बैंक नहीं करता। इसको हम डिपॉजिट क्रिएशन भी बोल देते हैं। ये बताता है कि एक नोट कितनी बार घूमेगा। अगर ये कॉन्सेप्ट आपको समझना है तो दो चीजों की अजम्पशन लेनी जरूरी है। पहला कि बैंकों के अंदर पहला पहला डिपॉजिट कितना हुआ है, इनिशियल डिपॉजिट या प्राइमरी डिपॉजिट कुछ भी बोल दो। दूसरा, हमारे पास एलआरआर कितनी है। एलआरआर मतलब टोटल डिपॉजिट का वो हिस्सा जो बैंक लोन पर नहीं देता, या तो सीआरआर हो गया, एसएलआर हो गया, दोनों का टोटल। ये समझ लोगे तो सारी टेबल के थ्रू एक एक फंक्शनिंग समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो एक बार मान लेते हैं कि बैंक के अंदर एक हजार रुपया डिपॉजिट हुआ है नया नया, जैसे वो सौ रुपए के नोट की बात कर रहा था ना मैं, मान लो पहला पहला देश के अंदर एक ही हजार रुपया आया है और बीस परसेंट एल आर आर है। तो एक कमर्शियल बैंक क्या करता है इन चीजों का, अपनी फंक्शनिंग कैसे करता है, लोन पे लोन कैसे देता है, फिर समझ में आएगी इसकी डेफिनेशन क्या है। पहले देख लें फंक्शनिंग, फिर समझेंगे डेफिनेशन। तो यहां लिखता हूं, मान लो एक बैंक का इनिशियल डिपॉजिट का कॉलम ये रहा, फिर यहां लिख रहा हूं कि बैंक इनिशियल डिपॉजिट में से कितना पैसा आगे लोन पे दे रहा है, लोन अमाउंट यहां लिख दिया, और इधर लिख रहा हूं कि कितना पैसा वो बचा रहा है। तीन चीजें लिख दी हैं, बीच में डाल दिया लाइन, ठीक है। देख लो, मान लो हजार रुपया आया टोटल डिपॉजिट का, जिस भी बैंक के पास पैसे आते हैं ना वो फटाफट से एक काम करता है, डिपॉजिट का पैसा आया है वो उसमें से अपने एलआरआर के पैसे काट लेता है और बाकी सारा पैसा लोन पे दे देता है आगे। तो जिस भी बैंक के पास आए होंगे, चाहे वो एचडीएफसी हो चाहे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो, बीस परसेंट एलआरआर है ना, तो हजार का बीस परसेंट हो गया दो सौ, दो सौ रुपए किसने एलआरआर काटी होगी और आठ सौ रुपए किसी ना किसी बंदे को लोन पे दे दिए होंगे। मान लो मुझे लोन पे दे दिए, मैंने आठ सौ रुपए के छोले भटूरे खा लिए, तो छोले भटूरे वाले के पास चलेगा आठ सौ रुपए, वो क्या करेगा इन पैसों को, पता नहीं क्या करेगा सच में। लेकिन हमें अज्यूम करना है कि जिसको भी ये पैसे मिले हैं, जो भी रेसिपिएंट है इस मनी का, वो सारे पैसे बैंक में जमा कराएगा। तो इस छोले भटूरे वाले ने ये आठ सौ रुपए अपने बैंक में जमा करा दिए। देख रहे हो, एक ही हजार रुपए थे, वो अलग अलग बैंकों में चाहे जमा हुए हों, लेकिन देश के पास अठारह सौ रुपए का डिपॉजिट है, अब हजार प्लस आठ सौ। तो ये छोले भटूरे वाले ने जमा कराए, तो इस बैंक ने सोचा मेरे पास आठ सौ का डिपॉजिट आया है, फटाफट से इस बैंक ने आठ सौ का बीस परसेंट एक सौ साठ होता है, एल आर के तौर पे काटा और बाकी आठ सौ में से एक सौ साठ माइनस कर दो, छह सौ चालीस बचेंगे। ये अमाउंट लोन पे दे दिया, ये लोन पे किसी ना किसी ने लिया होगा, उसने भी अपने बैंक में जमा कर दिया होगा, तो फिर बैंक इसका भी बीस परसेंट वन ट्वेंटी एट यहां पर काटेगा और फिर पांच सौ बारह बचेंगे वो लोन पे दे देगा। तो ये प्रोसेस चलता रहेगा एंड तक। देख रहे हो धीरे धीरे अमाउंट कम होते जा रहे हैं, कम होते जा रहे हैं, आठ सौ छह सौ चालीस कम होते जा रहे हैं, ये वर्चुअली जा जाके जीरो पॉइंट समथिंग हो जाएंगे, एग्जैक्टली जीरो तो नहीं होंगे। तो मैं ये पूछना चाहता हूं कि इसको टोटल करें, हजार प्लस आठ सौ प्लस छह सौ चालीस प्लस जितने भी अमाउंट आएंगे, तो यहाँ टोटल अमाउंट कितना आएगा, उस अमाउंट को बोलेंगे total credit creation, total money creation. तो क्रेडिट क्रिएशन का मतलब क्या हुआ, एक डिपॉजिट से बहुत सारे डिपॉजिट क्रिएट करना या एक लोन से बहुत सारे लोन क्रिएट करना। तो creation of multiple deposit through a single deposit is called credit creation. लिख लो, नोट कर लो इस डेफिनेशन को, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस चैप्टर का, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इसको पता कैसे लगाते हैं भाई, यहां रोल आता है मनी मल्टीप्लायर के फॉर्मूले का। अगर पता लगाना है कि टोटल क्रेडिट क्रिएशन कितना है तो आपको फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, मनी मल्टीप्लायर कितना है, यानी एक नोट कितनी बार घूमता है, प्लस पहला पहला नोट यानी पहला पहला डिपॉजिट कितना था, हजार था, तो यहां लिख देंगे इनिशियल डिपॉजिट, ठीक है। पेन का कलर चेंज कर देता हूं भाई, कौन सा कोई वाला, तो one upon L R R, L R R है ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट का मतलब होता है ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड, इसका मतलब होता है जीरो पॉइंट टू। तो अब जीरो पॉइंट टू लिखूंगा यहां पर, मल्टीप्लाई कर दो, पहला पहला डिपॉजिट थाउजेंड का है वो लिखा, तो सॉल्व करोगे ना, one upon zero point two five होता है, फाइव इंटू थाउजेंड पांच हजार आ जाएगा। तो यार ये हमारा आंसर आ जाएगा। तो यहां लिखूंगा पांच हजार, चलो जी लिख दिया पांच हजार, कोई बात नहीं। पांच हजार का कितना परसेंट एलआरआर कटा होगा, सारा टोटल कर लो, 200 प्लस 160 प्लस पता नहीं कितना कितना होगा। Economics बोलती है 20% निकाल दो, 5000 का 1000 आ गया, 1000 टोटल एलआरआर हो गया। 5000 में से 1000 माइनस कर दो, 4000 का ये अमाउंट हो गया। तो इन दोनों को प्लस करोगे तो इसके बराबर ही आएगा। तो यार ये कैलकुलेशन बड़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में न्यूमेरिकल आ सकता है, 2 नंबर का 3 नंबर का छोटा सा, जिसमें आपको एलआरआर और इनिशियल डिपॉजिट का अमाउंट दे देगा और ये वाला कैलकुलेट करने के लिए पूछेगा। कभी कभी ये वाला और ये वाला अमाउंट दे देगा, तो ये इनिशियल डिपॉजिट या प्राइमरी डिपॉजिट का अमाउंट कैलकुलेट करने के लिए बोलेगा। खास तौर पे चीजें आपको देख के रखनी है। तो यहाँ पर कॉन्सेप्ट खत्म होता है क्रेडिट क्रिएशन का। आप बोलोगे सर क्वेश्चन कैसा आएगा, उसका आंसर कैसा लिखना है, प्लीज बता दो, प्लीज बता दो। ऐसे इतना बोलने की जरूरत नहीं यार, तुम ऐसा बोल दो सर बता दो। तो भाई इसका proper question how do commercial bank create money या what is the working of money multiplier करके आ सकता है, और उसका आंसर कैसे डिटेल में लिखना है, टेबल को कैसे एक्सप्लेन करना है, आपको डीपीपी में बता दिया गया है। डीपीपी मिलेगी आपको PW के एंड्रॉइड ऐप पे, वहां जाके देख लो और एक बार बता दो कि कैसा मजा आ रहा है आपको। कॉमर्स वाले मचा रहे हैं, नहीं मचा रहे, मचा रहे हैं भाई, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन, मनी चैप्टर शुरू हो गया, बैंकिंग खत्म हो गया वहां पर। मनी चैप्टर की शुरुआत बार्टर सिस्टम से है। बार्टर सिस्टम का मतलब 12वीं क्लास के बच्चे बच्चे को पता है, यानी वो टाइम जब पैसे नहीं होते थे, सामान के बदले सामान खरीदते थे, तो उसको बोलते थे बार्टर सिस्टम। आसान डेफिनेशन इसकी बनेगी, it refers to the direct exchange of goods and services, of goods and services. कुछ बच्चे इसकी डेफिनेशन याद कर लेते हैं, it refers to the exchange of goods for goods, services for services. Exchange का मतलब ही होता है ना लेन देन, तो लिख दिया it refers to the direct exchange of goods and services, that's it, easy definition है। अब इसकी लिमिटेशन हमें करनी है कि जब बार्टर सिस्टम चलता था पैसे नहीं होते थे, नुकसान क्या होते थे? नुकसान यही होता था कि जो सामान मुझे चाहिए क्या पता वो सामने वाले के पास ना हो, और जो उसे चाहिए क्या पता वो मेरे पास हो, तो वो तो लेने आ जाएगा, मैं क्यों लूँ उससे, क्योंकि उसके पास तो सामान नहीं है जो मुझे चाहिए, या फिर जो मुझे चाहिए वो सामने वाले के पास है लेकिन जो उसे चाहिए वो मेरे पास नहीं है, तो खरीद फरोख्त नहीं हो पाएगी, लेन देन नहीं होगा। इसको बोलते हैं कि सामान को खरीदने और बेचने का एक बीच में ब्रोकर नहीं है। जैसे आजकल मनी है ना, ब्रोकर बीच में है, बीच में बोलते हो मीडियम, एक माध्यम बना हुआ है मनी, से पहले कोई माध्यम नहीं था। पहले ये नहीं पता था कि कोई चीज की वैल्यू कितनी हो सकती है। जैसे कि बताऊं, पाँच किलो टमाटर कितने के आएंगे? आज पता है पाँच किलो टमाटर ढाई सौ रुपये के हैं, लेकिन पाँच किलो टमाटर के बदले पाँच किलो गेहूं देने पड़ेंगे, या पाँच किलो टमाटर के बदले पाँच किलो चावल, या एक किलो तोरी, या दस किलो टिंडे, क्या देना पड़ेगा? बड़ा मुश्किल काम था, यानी चीज़ों की वैल्यू को मेजर करना बड़ा मुश्किल काम था। जब बार्टर सिस्टम चलता था ना, हम उधार पे नहीं ले सकते थे चीज़ें। जैसे आज के टाइम में तुमने उधार पे टीवी ले लिया तो हर महीने दो दो हज़ार रुपये देके चुका दोगे। पहले मान लो उधार पे भैंस ले ली तो हर महीने दो किलो टमाटर कैसे दोगे? क्या पता टमाटर सड़ जाएं जो तुम्हारे पास हो। फ्यूचर की पेमेंट करना बड़ा मुश्किल काम था पहले के टाइम पे। आज तुम पैसे ट्रांसफर कर सकते हो इंडिया से ऑस्ट्रेलिया एक क्लिक में फोन से। पहले अगर कुछ भेजना होता था इंडिया से ऑस्ट्रेलिया, बड़ा मुश्किल काम हो जाता था यार। तो बार्टर सिस्टम की बहुत सारी लिमिटेशंस भी थी। तो यार बार्टर सिस्टम के बारे में डेफिनेशन मैंने आपको बता दी, what is barter system. अब यहाँ पर उसकी कुछ लिमिटेशंस लिखी हुई हैं। लिमिटेशंस में पहला, lack of double coincidence of wants. Coincidence का मतलब होता है इत्तेफाक। वो इत्तेफाक होना बड़ा मुश्किल काम था कि जो मेरे पास है वो उसको चाहिए हो, जो उसके पास है वो मुझे चाहिए हो, है ना। इसको lack of medium of exchange भी बोल देते हैं। फिर लैक ऑफ डिविजिबिलिटी, मतलब चीजों को डिवाइड करके देना बड़ा मुश्किल काम था। लाइक अब मैंने, मेरे पास कोट पैंट है, कोट पैंट छोड़ो, मेरे पास कार है और मुझे उससे चावल चाहिए, तो मैंने चावल तो ले लिए, क्या मैं उसको बदले में कार दूं या कार का पहिया दूं? पहिया डिवाइड करके थोड़ी दे सकता हूँ। हाँ, मेरे पास दो हज़ार का नोट है और मैंने उससे टमाटर लिए हैं सौ रुपए के, तो मैं दो हज़ार रुपए के नोट को ब्रेक कर दूंगा, खुले करा लूंगा, डिवाइड कर दूंगा। डिविजिबिलिटी नोट की हो सकती है, खुले करा कर दे दूंगा उसको टमाटर के पैसे, बाकी रख लूंगा। Lack of store of value, अब जैसे दो हज़ार रुपए का नोट आज तुम स्टोर करके रखो, तीन महीने बाद भी वो तुम्हें दो हज़ार का नोट दिखाई देगा। लेकिन पहले किसी चीज की वैल्यू को स्टोर करना बड़ा मुश्किल काम था। आज तुम तीन किलो टमाटर स्टोर करके रखो, तीन महीने बाद वो सड़ जाएंगे, स्टोर नहीं हो सकते ना। फिर एक वर्ड यूज होता है यहाँ पर, डेफर्ड पेमेंट। डेफर्ड का मतलब होता है रुकी हुई, ऐसी पेमेंट जो रुक रुक कर हम किसी को करते हैं, जैसे कि इंस्टॉलमेंट, लोन ले लेते हैं तो हर महीने पेमेंट करते हैं। पहले ये करना पॉसिबल था ही नहीं, तो ऐसा कोई बेस या स्टैंडर्ड नहीं था, उसकी कमी थी। तो लैक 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 लग रहा है, देख रहे हो, और लिमिटेशन के पास। फिर यूनिट ऑफ अकाउंट, जैसे आजकल अकाउंट बना लेते हो ना, अकाउंट्स, कितने रुपए का सामान बेचा, पाँच किलो टमाटर पंद्रह के बेचे, छः किलो टमाटर बीस के बेचे, मतलब ऐसे कुछ भी लिख दिया कि टोटल सौ रुपये के टमाटर बेचे। पहले कैसे टोटल करते, टमाटर के बदले आलू आए, फिर टमाटर के बदले चावल आए, तो टोटलिंग में क्या लिखोगे, टमाटर, आलू या चावल? कंफ्यूजन थी पहले। पहले अकाउंट नहीं बन सकते थे, तो इसी को बोलते हैं कि पहले मेजर ऑफ वैल्यू नहीं हो पाता था, किसी चीज की वैल्यू को मेजर नहीं बोल सकते, मेजर नहीं कर सकते थे। और पहले ट्रांसफर नहीं कर सकते थे एक जगह से किसी दूर के डिस्टेंट प्लेस पर कोई भी चीज को आसानी से नहीं कर सकते थे, मतलब ट्रांसफर। अब मनी ट्रांसफर कर देते हैं आसानी से। तो ये कुछ छह लिमिटेशन है बार्टर सिस्टम की, आप तीन से चार इसको याद कर सकते हो। इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है मनी क्या होती है और मनी के फंक्शंस क्या होते हैं। तो जब इसकी लिमिटेशन समझ लोगे तो मनी पता लग जाएगा। मनी ऐसी कोई भी चीज है।
जिसके बदले हम सामान खरीद भी सकते हैं और सामान बेच भी सकते हैं। मतलब बीच में आने वाली चीज, money is the medium of exchange. Money इन सभी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रही है। मनी की वजह से अकाउंट्स भी बन रहे हैं। आज नोट है तो ऑनलाइन उसको ट्रांसफर भी कर सकते हैं उसकी वैल्यू को, ठीक है। उधार पे सामान ले सकते हैं, दे देंगे धीरे धीरे पैसे, ठीक है। मनी को स्टोर भी करके रख सकते हैं, बैंक अकाउंट में जमा करा के रख सकते हैं ना। तो मनी की कोई डेफिनेशन पूछ ले, सिर्फ करेंसी नोट मनी नहीं है, कॉइन भी मनी है, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड ये भी मनी है, इनसे भी स्वाइप करके हम खरीद रहे हैं ना। किसी कोई बंदा गोल्ड देकर सामान खरीदता है, तो मनी कुछ भी हो सकता है, करेंसी भी मनी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है जिसको देकर हम सामान खरीद ले, बस that's it. तो मनी की डेफिनेशन और मनी के फंक्शंस देख लो। मनी के फंक्शंस पहले पे करेंगे। मनी के फंक्शंस को दोस्तों दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। एक होते हैं प्राइमरी फंक्शन, प्राइमरी का मतलब मेन फंक्शन, एक होते हैं सेकेंडरी फंक्शन, सेकेंडरी का फंक्शन का मतलब वो फंक्शन जो मेन फंक्शन में से निकल के आए हैं, ठीक है। तो पहले नंबर पे मनी के प्राइमरी फंक्शन देख लो दो। पहला मीडियम ऑफ एक्सचेंज, दिख रहा है आपको? व्हाइट कलर ले लेता हूं। मीडियम ऑफ एक्सचेंज यानी कोई भी सामान खरीदना हो और बेचना हो तो पैसा बीच में आएगा। तो money is used for transaction या money makes transaction very comfortable, तो मीडियम ऑफ एक्सचेंज है मनी। फिर मेजर ऑफ वैल्यू है, यार इसी मेजर ऑफ वैल्यू वाले फंक्शन को यूनिट ऑफ अकाउंट बोलते हैं। तो पहले इसको इस्तेमाल किया हुआ था, पीछे दिखा देता हूं आपको वापस, ये लिखा ना यूनिट ऑफ अकाउंट, यही मेजर ऑफ वैल्यू था। दो फंक्शन हो गए, इसमें से निकल कर आया स्टैंडर्ड ऑफ डेफर्ड पेमेंट्स, यानी अब डेफर्ड पेमेंट को जो रुकी हुई पेमेंट्स है उसको हम कर सकते हैं, ठीक है। एक बार कमेंट सेक्शन में बता दो ना डेफर्ड की स्पेलिंग गलत है या सही है, ठीक है, दिल खोल के बताओ, मतलब ऐसे हाँ सर आपने जैसे बोला था उस हिसाब से हमने चेक कर लिया, ठीक है। फिर स्टोर ऑफ वैल्यू है, मनी की वैल्यू को स्टोर करके रख सकते हैं, और ट्रांसफर ऑफ वैल्यू, मनी की वैल्यू को ट्रांसफर करके रख सकते हैं। तुम कहोगे सर ऐसा तो कोई भी टीचर बताया था जैसे आपने बता दिए, लिखेंगे कैसे पेपर में, तो हेडिंग एक्सप्लेन कर दी यार आपने, सब बता रहा हूँ भाई, टेंशन मत लो। यहाँ बताया है मनी का पहला फंक्शन मीडियम ऑफ एक्सचेंज, पहला फंक्शन, पूरी डिटेल है आपके पास। कैसे money makes transaction very simple by removing inconvenience of barter system, जो भी बार्टर सिस्टम में प्रॉब्लम थी उसको रिमूव करके, यानी when people buy things money is to be paid, money ही पे करनी पड़ती है, मनी मीडियम ऑफ एक्सचेंज बना हुआ है हर एक चीज के लिए, पहला फंक्शन। दूसरे नंबर पे money as a unit of account, ठीक है, ये वाला फंक्शन बड़ा इंपॉर्टेंट है यार, ये प्राइमरी फंक्शन ही है, जब भी कोई फंक्शन एक्सप्लेन करना हो बता सकते हो कि प्राइमरी है ये। इसमें भी लिख सकते थे पहली line, this is the primary function of money, ठीक है। इसको मेजर ऑफ वैल्यू भी बोलते हैं, तो दूसरा नाम भी इसका क्लियर हो गया, ठीक है। ये बताता है कि मनी आ, है तो इसलिए हम बिजनेस अकाउंट बना सकते हैं, अकाउंट्स बनाते हैं तो टोटलिंग करनी होती है ना, मनी है इसलिए टोटल हो रहा है। तो ये आ जाता है एमसीक्यू में, बिजनेस अकाउंट बनाना मनी के कौन से फंक्शन की वजह से पॉसिबल हुआ, तो यूनिट ऑफ अकाउंट या फिर मेजर ऑफ वैल्यू। एग्जाम्पल दिए हुए हैं कि मनी किसी भी चीज की वैल्यू को मेजर कर सकता है, जैसे मिल्क को लीटर में, वीट को किलोग्राम में, और बता भी रखा है फॉर एग्जाम्पल।
चालीस रुपए किलो चीनी है, अड़तीस रुपए किलो मिल्क है, ऐसा है नहीं, किलो नहीं लीटर है, महंगे महंगे है भाई, सौ रुपये लीटर पेट्रोल है, तो प्राइस तो बदलते रहेंगे, ठीक है। तो ये मतलब वैल्यू को जस्टिफाइड कर देता है। तो तीन चार पॉइंट बना रखे हैं, आपको ये देखने हैं। अगला money as a store of value आपके सामने पेश है, एक एक चीज लिख के बता रखा है, ठीक है। Money as a deferred payment, standard of deferred payment है, लिख देता हूँ। तो एक चीज, ये तीसरे नंबर का फंक्शन है भाई, और ये चौथे नंबर का फंक्शन है, ठीक है। एक एक फंक्शन बता रखा है भाई कि लेंडिंग और किस आ, मतलब उधार देना और उधार लेना कौन से फंक्शन की वजह से पॉसिबल हो पाया, स्टैंडर्ड ऑफ डेफर्ड पेमेंट की वजह से, ठीक है। पांचवें नंबर का लास्ट फंक्शन की मनी की हेल्प से हम ट्रांसफर ऑफ वैल्यू कर सकते हैं, ठीक है। ये खत्म होते हैं मनी के फंक्शंस। और अब आता है फॉर्म्स ऑफ मनी, जिसके लिए आप सोच रहे होंगे सर फॉर्म्स ऑफ मनी कब कराओगे, फॉर्म्स ऑफ मनी कब कराओगे, तो उस्ताद फॉर्म्स ऑफ मनी बहुत सारी टाइप्स ऑफ मनी होती है। पहले नंबर पे फियाट मनी की बात करेंगे। फियाट मनी क्या होती है? तो ऐस मनी तो कुछ भी हो सकता है ना, गोल्ड भी मनी है, सिल्वर भी मनी है, जिस चीज के बदले तुम सामान खरीद लो वो मनी है। लेकिन ऐसी मनी जो सरकार ने अलाउ की हुई है, जो गवर्नमेंट बोलती है कि हाँ ये करेंसी नोट हमने छाप दिया, इससे तुम कोई भी सामान खरीद लो, कोई बंदा रिजेक्ट नहीं कर सकता इसको रिसीव करने से। अगर तुम किसी को सौ रुपए का नोट देकर सामान खरीद रहे हो तो कोई बंदा बोल नहीं सकता मुझे नोट चाहिए नहीं, तू मुझे सोना ला कर दे इसके बदले। ऐसी मनी हमारी करेंसी नोट होती है, उस मनी को बोलते हैं fiat money. Fiat money refers to the money which is issued by the order of the government. इसके लिए वर्ड यूज करते हैं which is backed by government. Backed मतलब गवर्नमेंट ने सपोर्ट किया हुआ है इसको। इसको हम लीगल टेंडर मनी भी बोल देते हैं, ध्यान रखना बात को, लीगल टेंडर मनी, ठीक है जी। इसी मनी को, फियाट मनी को ही हम high powered money, high powered money भी बोल देते हैं, ठीक है। फिर आया फिड्यूशरी मनी। फिड्यूशरी मनी कैसी मनी है? ये विश्वास वाली मनी है, ट्रस्ट वाली। कोई ऐसी चीज से लेन देन हो रहा है जो दो बंदे समझ रहे हैं बस, यानी आप और आपका दोस्त कोई सामान खरीद रहे हो और बेच रहे हो, आपने बोल दिया यार तू मेरे को एक प्लेट छोले भटूरे बेच दे, मैं तेरे को बदले में एक पेन दे देता हूँ, या चेक काट के दे देता हूँ, चेक से पेमेंट कर देता हूँ, तो तुम्हारे ऊपर विश्वास है एक दूसरे पे। तो ऐसी विश्वास वाली मनी को फिड्यूशरी मनी बोलते हैं। क्या लिखा है? It refers to the money which is accepted as a medium of exchange because of trust between the payer and the payee. Payer तुम हो, पेई तुम्हारा दोस्त छोले भटूरे वाला, ओके। इसका एग्जांपल अगर पूछो तो चेक के थ्रू जो पेमेंट की जाती है इसको रिप्रेजेंटेटिव मनी भी बोल देते हैं कभी कभी, ठीक है। तो बहुत सारे फॉर्म्स नाम है, वो सब यहाँ बता रहा हूँ। फिर है जी फुल बॉडीड मनी। अब फुल बॉडीड मनी क्या होती है? फुल बॉडीड मनी वो मनी होती है जब ये इशू की जाती है ना, जैसे कि मान लो एक रुपए का कॉइन इशू किया गया है, तो एक रुपए के कॉइन को बनाने में कुछ तो मेटल लगा होगा, उसकी वैल्यू कितनी है? तो उस मेटल की वैल्यू अगर मनी की फेस वैल्यू के बराबर है तो उस मनी को बोलते हैं फुल बॉडीड मनी। देखो क्या बोल रहा हूं मैं, मैं बोल रहा हूं दस रुपए का कॉइन है, इसको बनाने में कोई ना कोई मेटल लगा है, तो इसकी जो अंदर की वैल्यू है, जितने का मेटल लगा है उसको बोलते हैं इंटरनल वैल्यू, या Economics में बोले तो इंट्रिंसिक वैल्यू। इंट्रिंसिक वैल्यू कितने रुपए का सामान लगा है इसको बनाने में, और जो इसके ऊपर लिखा हुआ है इसको बोलते हैं, वो है इसकी फेस वैल्यू। अगर जिस चीज की फेस वैल्यू और इंट्रिंसिक वैल्यू बराबर होती है वो मनी फुल बॉडीड मनी होती है। बेसिकली कॉइन्स इसी नेचर के होते हैं, एक रुपए के, दो रुपए के, ठीक है। तो लिखा है it refers to the money in terms of coins whose commodity value is equal to the money value when these are issued. मतलब जब इशू किए गए थे तब की बात है, आज बराबर है या नहीं है वो बात दूसरी है, ठीक है। कमोडिटी वैल्यू मतलब मेटल की वैल्यू, जिस भी मेटल से बना है। अब आता है क्रेडिट मनी, उधार का पैसा। ये मनी वो होती है जिसकी कमोडिटी वैल्यू कम है, यानी इंट्रिंसिक वैल्यू कम है और फेस वैल्यू ज्यादा है। जैसे कि चेक की बात कर लो, चेक अपने आप में फिड्यूशरी मनी भी है, मतलब विश्वास पे लेन देन भी कराती है। चेक अपने आप में क्रेडिट मनी भी है। कैसे? अब चेक पे लिखे हैं पांच लाख रुपए, तो चेक पे पांच लाख रुपए लिखने से क्या उस कागज की वैल्यू पांच लाख रुपए हो गई? नहीं ना, लेकिन हम पांच लाख रुपए का ट्रेड कर सकते हैं लिखकर, ठीक है। तो ऐसी मनी को क्रेडिट मनी बोलते हैं। तो आप पूछोगे सर चेक तो सरकार बोलती है, अलाउ करती है, चेक की अगर कोई पेमेंट नहीं करता तो कोर्ट में केस चलते हैं। बिल्कुल चलते हैं, ऐसा होता है। चेक एक मनी है इसलिए केस नहीं होता, केस इसलिए होता है कि चेक वो वाली मनी है जिससे ट्रस्ट टूटा है किसी का। ट्रस्ट था ना बीच में लोगों को विश्वास तोड़ने का, 138 नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट होता है, उसके अंडर में केस होता है। खैर वो बात आपको जाननी नहीं। तो क्रेडिट मनी का एग्जांपल भी चेक हो सकता है, चेक ही इसका एग्जांपल हो। ड्राफ्ट होता है, ड्राफ्ट। अब आप बड़े हो गए, कॉलेज में जाके फीस जमा कराओगे तो ड्राफ्ट के थ्रू फीस जमा होती है कई जगह, ठीक है। आप बैंक से जाके चेक की तरह ये एक कागज बनवा के ले जाते हो, डॉक्यूमेंट, उसको ड्राफ्ट बोलते हैं। तो उसकी वैल्यू उतनी नहीं है जितने रुपए का वो इस्तेमाल हो रहा है। तो जितनी उसकी वैल्यू है उसको बोलते हैं कमोडिटी वैल्यू, जितने का इस्तेमाल हो रहा है वो उसकी हो गई फेस वैल्यू, मनी वैल्यू। तो जब मनी वैल्यू ज्यादा है और कमोडिटी वैल्यू कम है, तो यानी it refers to the money whose money value is more than commodity value, उसको बोलते हैं क्रेडिट मनी। दोस्तों money and banking का पूरा चैप्टर, पूरी यूनिट यहां पर क्रिस्टल क्लियर तरीके से कवर अप की गई है। अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत, डाउट, परेशानी लगती है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दो। तो आज की क्लास में आपको कितना मजा आया वो बता दो। एक्चुअली क्या है ना यार, अपन एक रिलेशन स्टैब्लिश कर रहे हैं, आप सीख रहे हो, मैं सिखा रहा हूं, सिर्फ इतना रिलेशन नहीं है। आपकी कमेंट से मैं बार बार क्यों बोलता हूं ना, क्योंकि मुझे जुड़ाव फील होता है, मजा आता है और मैं आगे और कंटेंट बनाने के लिए प्रोत्साहित होता हूं। तो वही बात है। तो दोस्तों मैं आपका भाई दोस्त educator of Economics Love Kaushik आज की क्लास को यहीं एंड करता हूं। जय हिंद, जय भारत, जय कॉमर्स। नमस्कार, धन्यवाद।